हेलो बच्चों, कैसे हो? फर्स्ट क्लास। तो चलिए, कुछ बच्चों का डिमांड है कि straight line motion में उनको कुछ प्रॉब्लम आ रही है, वह straight line motion पढ़ना चाहते हैं। वैसे तो चैप्टर चल रहा है हम लोग का Newton's law of the motion present time में पढ़ रहे हैं और नाइन लेक्चर उसमें हो चुके हैं। तो न्यूटन्स लॉ ऑफ मोशन का दसवां एपिसोड आने वाला था, लेकिन ये जो वीडियो आ रही है, ये जो लेक्चर आ रहा है, बच्चों की स्पेशल डिमांड पर आ रहा है, यह है straight line motion. तो चलिए, तो हमारे लिए एक भी स्टूडेंट है और या उसकी जो डिमांड है वह जो कहेगा उसको वह चैप्टर तुरंत मिलेगा उसको। हाँ, लेकिन straight line motion, इसको वन डी मोशन कहते हैं, straight line motion को। तो one D, one D motion पर वीडियो ऑलरेडी बन चुके हैं। आप यूट्यूब पर जाएंगे, यूट्यूब पर जाइए, वहाँ पर पी हंड्रेड Physics सर्च कर दीजिए और पी हंड्रेड जब यूट्यूब पर चैनल खुल जाए तो उसमें इसके सर्च में, चैनल के सर्च में जाइए और वहाँ पर लिख दीजिए वन डी मोशन, तो वन डी मोशन के सारे चैप्टर आ जाएंगे। जो भी चैप्टर आपको पढ़ना हो यूट्यूब पर, वहाँ पर जा कर के पहले पी हंड्रेड Physics खोलिए और पी हंड्रेड Physics पर जा कर के फिर तब वहाँ पर खोल दीजिए, पी हंड्रेड Physics पर जाइए और पी हंड्रेड Physics पर जा कर के फिर वहाँ पर खोलिए, आप क्या जो चैप्टर आपको चाहिए वो चैप्टर आपको तुरंत आपके सामने आ जाएगा। लेकिन फिलहाल यह चैप्टर है straight line motion. तो कुछ बच्चों को प्रॉब्लम है straight line motion में, कुछ प्रॉब्लम है, उनको नहीं क्लियर है, उनका स्पेशल डिमांड है, तो मैं straight line motion आपको बताने जा रहा हूँ क्या है straight line motion. चूँकि straight line motion चैप्टर बड़ा है ना, बड़ा चैप्टर है, तो मैं अभी कुछ मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको मैं बताने जा रहा हूँ। लेकिन बाकी के लिए आप क्या करेंगे, बाकी के लिए आप क्या करेंगे कि one D, one D motion ना, P hundred Physics, P hundred Physics पर वन डी मोशन पढ़िए। वन डी मोशन के जितने भी एपिसोड हैं सब पढ़ लीजिए, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट आपका एकदम क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा। लेकिन आइए पहले मैं स्टार्ट करता हूँ straight line motion. सबसे पहली बात यह बेटा कि मोशन आप क्या होता है। पहला यह कि मोशन होता ही क्या है। तो मोशन क्या होता है, कहीं पर भी आप कैसे कहेंगे कि यहाँ यह बॉडी मोशन में है, तो अब एक लाइन में साफ बोल दीजिए, क्या क्या एक लाइन में बोल दीजिए, जब भी किसी वस्तु का पोजीशन समय के साथ बदलता है, means when the position of a body changes with the time, then that body is called in the motion. Means कि क्या कहेंगे मोशन को, क्या कहेंगे, when, when position, position और position vector, when position और position vector of any body, of any body changes with time, changes with time. तो जब भी कहीं पर किसी वस्तु का पोजीशन समय के साथ बदलता है, when, when position, when position of, when position or position vector of a body changes with the time, तो बॉडी किसमें क्या आती है, then then body is called, then body is called in motion. तो वह वस्तु किसमें कहलाती है? Then body is called in the motion. तो वह वस्तु किसमें कहलाती है बेटा? तो वह वस्तु मोशन में कहलाती है। अब इसको हम लोग कैसे रिप्रेजेंट करते हैं और इसको हम लोग कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, तो इसको रिप्रेजेंट करने का तरीका यह है कि यह आर पोजीशन होता है और इस पर एक वेक्टर आपने लगा दिया ना बेटा, तो इसको कहते हैं पोजीशन वेक्टर बराबर क्या, एफ इंटू टी। जब यह कंडीशन सेटिस्फाई होता है तो कहते हैं कि वस्तु मोशन में है। जब यह कंडीशन सेटिस्फाई होता है तो कहते हैं वस्तु मोशन में है। और जब यह नहीं क्वालिफाई करता है, मीन्स कि जब यह सेटिस्फाई नहीं होता है, equal to not function of time, तो बॉडी कहलाती है किसमें, रेस्ट में। तो वस्तु रेस्ट में कहलाती है। तो पहली बात यह है कि आप कैसे कहेंगे कि वस्तु, मीन्स कि कैसे डिफाइन करेंगे। पहली बात है कि मोशन होता ही क्या, जैसे straight line motion, तो मोशन क्या है, कब हम कहते हैं कि कोई वस्तु गतिमान है, तो समय के साथ जब उस वस्तु का स्थान बदल रहा हो, समय के साथ जब उस वस्तु का पोजीशन बदल रहा हो, तो बॉडी किसमें कहलाती है, तब वह बॉडी कहलाती है मोशन में। क्लियर। अब जैसा देखो भाई, अब यह सवाल यह है कि फिर देखो बेटा, अब यह फंक्शन एफ किस लिए है, तो एफ को ना जब कोई चीज़ कहीं वेरी करती है तो उसे कहा जाता है, तो बेटा जब कहीं पर कोई चीज़ वेरी कर रही होती है ना तो उसे कहा जाता है ना फंक्शन। जब कोई चीज़ किसी के साथ वेरी करती है यानी कि फंक्शन कहते हैं। फंक्शन मीन्स क्या, variable. Function means variable. F है ना फंक्शन, तो position vector, F means function, किसका, टाइम का, एफ मीन्स वेरिएबल, यानी कि समय के साथ बदलता, बदल रहा हो। क्या बदल रहा हो, पोजीशन वेक्टर बदल रहा हो, तो इसे कहते हैं ना बेटा, तब कहते हैं मोशन। यदि ऐसा नहीं हो रहा है, position vector equal to not function of time, तब कहते हैं कि बॉडी रेस्ट में है। तो पहले तो आप पहचानोगे कैसे कि वस्तु मोशन में है या नहीं है। अब सवाल यह हुआ कि पोजीशन कैसे पता करते हैं, तो जानते हो कि मैकेनिक्स में तीन एक्सिस होती हैं, एक्स, वाई और जेड, आइंस्टीन और न्यूटन। तो न्यूटन कहता है कि तीन एक्सिस होती है और आइंस्टीन कहता है Einstein special theory of relativity में चार एक्सिस होती हैं। कौन कौन, एक्स वाई जेड। तो एक्स वाई जेड तो न्यूटन का था, आइंस्टीन कहता है कि समय भी एक एक्सिस है, तो चार एक्सिस होती हैं। तो न्यूटन के अनुसार तीन और आइंस्टीन के अनुसार चार एक्सिस होती है, यानी कि आइंस्टीन के अनुसार समय भी एक एक्सिस होती है। फिलहाल यह न्यूटन की मैकेनिक्स है, न्यूटोनियन मैकेनिक्स है, तो यह न्यूटन ने इस पर काम किया था, न्यूटन के द्वारा दिया गया इक्वेशन है, तो हम लोग न्यूटन की बात करते हैं। चलो बेटा, अब जैसे मान लीजिए कि यह है एक्स एक्सिस, ये है वाई एक्सिस और ये है जेड एक्सिस। ये सब एक्स वाई और जेड, ये तीनों एक्सिस हमेशा कहाँ पर होती हैं? तीनों एक्सिस ना बेटा, तीनों एक्सिस एक दूसरे के परपेंडिकुलर होती हैं हमेशा। देखिए हमेशा एक दूसरे के परपेंडिकुलर होती हैं, माइंड माइंड ओके, एक दूसरे के परपेंडिकुलर होती है। मीन्स कि एक्स वाई और जेड तीनों के बीच, हर दो के बीच का एंगल नाइन, नाइन्टी होता है। ये एंगल कितना है? नाइन्टी, ये भी कितना? नाइन्टी, ये भी कितना? नाइन्टी। मीन्स कि सभी एक्सिस के बीच का एंगल नाइन्टी होता है। तीनों एक्सिस दूसरे के नाइन्टी डिग्री पर होती हैं। अब देखो भी, हाँ जी, अब सपोज करिए, हाँ अच्छा देखो बेटा, अब यह और इस बिंदु को क्या कहते हैं? ओरिजिन, मूल बिंदु, ओरिजिन। इसका कोऑर्डिनेट कितना होता है? जीरो जीरो जीरो, यानी कि यहीं से एक्स शुरू होता है, यहीं से वाई शुरू होता है और यहीं से जेड शुरू होता है। एक्चुअली जेड कहाँ पर है तो वैसे क्यों बनाया गया? ऐसे इसलिए बनाया गया कि यहाँ पर देखो बेटा, यह है हवा में, यह है आपकी तरफ है यह ना, देखो ये पोजीशन रियल में है, लेकिन हवा में लाइन कैसे खींचा जाए? यह three D, three D figure है, तो यहाँ पर हवा में न खींच करके इसको यहाँ दिखा दिया गया है। एक्चुअली ये हवा में है, यहाँ पर नाइन्टी डिग्री पर देखिए प्लेन के परपेंडिकुलर है, ब्लैक बोर्ड के परपेंडिकुलर है, ओरिजिन पर है, परपेंडिकुलर है। अब जैसे सपोज कर लीजिए कि यहाँ पर एक लड़का बैठा हुआ है, इसको अपना पोजीशन बताना है, तो क्या करें, कैसे बताएगा? बस एक परपेंडिकुलर डाल दे एक्स पर और एक परपेंडिकुलर डाल दे वाई पर और ओरिजिन से नाप ले। मान लीजिए कि एक्स मीटर है, या वाई पर, वाई पर सपोज करिए कि वाई मीटर है, जेड पर सपोज करिए कि जेड मीटर है। मीन्स कि देखिए यहाँ पर ये ब्लैक बोर्ड हमारा एक्स है और इसके परपेंडिकुलर ये वाई है ना, तो एक्स और वाई ये हो गए। देखो बेटा एक्स और वाई ये हो गए, ये हमारा हैंड, ये हैंड हमारा एक्स है और ये हमारा वाई है, और इसके ठीक ऊपर जहाँ पर दोनों टच कर रहे हैं, इसके ठीक ऊपर वर्टिकल लाइन क्या कहलाएगी? जेड कहलाएगी। तो यदि वस्तु जमीन पर है, यदि वस्तु ग्राउंड पर है तो उसमें जेड नहीं होगा क्योंकि ऊंचाई नहीं है। लेकिन यदि वस्तु जमीन पर है, ग्राउंड पर है, तो उसमें एक्स उस, उसके पोजीशन को स्पेसिफाई करने के लिए हमको दो एक्सिस चाहिए। किसी भी वस्तु का लोकेशन, लोकेशन बताने के लिए मिनिमम दो कोऑर्डिनेट की आवश्यकता पड़ती है, चाहे वह एक्स वाई हो, चाहे वह वाई एक्स जेड हो, या चाहे जेड एक्स हो, लेकिन मिनिमम दो कोऑर्डिनेट की आवश्यकता तो पड़ती ही पड़ती है। तो और आइंस्टीन कहता है कि तीन की आवश्यकता पड़ती है, ट-, समय की भी आवश्यकता पड़ती है। तो वह स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी जो दूसरा चैप्टर है वह उसमें मॉडर्न Physics हम लोग पढ़ते हैं, यहाँ पे नहीं पढ़ेंगे अभी उसको ना, वह, वह अभी बाद में आता है बेटा। यहाँ पर हम लोग अभी न्यूटोनियन मैकेनिक्स पढ़ रहे हैं। तो यहाँ पर एक्स यानी कि जब कोई वस्तु कहीं पर किसी वस्तु का लोकेशन बताने के लिए न्यूटन के अनुसार कितना कोऑर्डिनेट चाहिए? मिनिमम दो चाहिए, मिनिमम दो चाहिए ना, मिनिमम दो चाहिए। और यदि ऊंचाई भी स्पेस में भी है तो एक हाइट भी चाहिए, तो एक्स वाई और जेड तीन चाहिए तब।
फिलहाल जब ग्राउंड पर है तो दो कोऑर्डिनेट। सपोज किया जाए कि यह हवा में है, यह स्पेस में है यह आदमी, और हमको इसका एग्जैक्ट पोजीशन बताना है। एक्स हो गया, ये वाई हो गया, और जितना ऊंचाई होगी वह जेड हो गया। तो अब इसका पोजीशन कैसे लिखेंगे? एक्स वाई जेड, क्या लिख दिया? एक्स वाई जेड, ये इसका पोजीशन हो गया। हो गया बेटा। तो कहते हैं कि what is the position, देखिए यहाँ पर तो पोजीशन एंड पोजीशन वेक्टर। तो जब हम केवल एक्स वाई जेड लिखे, फॉर एग्जाम्पल सपोज करें कि एक्स का मान है फाइव मीटर, वाई का मान है सपोज करिए सेवन मीटर, जेड का मान है टेन मीटर, तो पोजीशन कैसे लिखेंगे? पहले Y X five metre, Y का मान फिर सेवन मीटर, जेड का मान टेन मीटर, टेन मीटर, तो क्या बन गया यह? तो फाइव सेवन टेन, इसे कहते हैं पोजीशन। फाइव सेवन टेन यानी जो भी न्यूमेरिकल वैल्यू रहे, जो भी रहे, तो उसको क्या बोलेंगे? उसे बोलेंगे पोजीशन। अब जानते हो कि एक्स एक्सिस पर ना बेटा, देखो एक्स एक्सिस है मान लीजिए, तो एक्स एक्सिस पर ऐसे लिख दिया जाता है आई, और उसके ऊपर ऐसे ना, ऐसे एक ऐसे लगा देते हैं ना, इस तरह से निशान लगाते हैं, उसको बोलते हैं कैप, आई कैप। तो आई कैप क्या है? यह है, यह है ना बेटा, यह है क्या? Unit vector of X axis. यह है unit vector of X axis. अब कहेंगे कि यह सर यूनिट वेक्टर क्या है बेटा? तो एक्स एक्सिस को पहचानने के बार बार लिखना पड़ता है एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस लिखना पड़ेगा, जेड एक्सिस लिखना पड़ेगा। तो X axis, Y axis, Z axis न लिखना पड़े, इसके लिए एक्स पर एक उसकी दिशा बता दी गई आई से। ऐसे ही वाई पर, वाई पर क्या बोलते हैं? जे, जे ऐसे लिख देंगे, स्मॉल जे, और ऊपर कैप लगा देंगे। ऐसे ही जेड पर क्या लिख देंगे? के, ऊपर कैप लगा देंगे। तो आई जे के। तो जब इस न्यूमेरिकल वैल्यू में आई जे के यानी उसकी दिशा भी लगा दी जाती है तब उसे वेक्टर कहते हैं। जब दिशा नहीं लगाई जाती है तब उसे पोजीशन कहते हैं। तो मैं कहूँ कि इसका पोजीशन कितना है बेटा, मैं कहूँ आपसे कि इस आदमी का पोजीशन क्या है, तो आप कहेंगे पोजीशन बराबर है फाइव आई, फाइव फिर सेवन फिर टेन, बाहर मीटर लगा दीजिए। मैं कहूँ कि पोजीशन वेक्टर क्या है, देखिएगा पोजीशन वेक्टर क्या है, तब कहिएगा कि फाइव आई, आई मतलब कि एक्स का, एक्स का मान है ना, यह एक्स का वैल्यू है फाइव ना, तो उसके साथ उसी दिशा लगा दीजिए, I, I cap plus seven J cap plus ten K cap, okay, this is the position vector. तो अब इसको कहें, देखो बेटा पोजीशन को केवल आर लिखेंगे और इसको आर पर एक ऐसे एरो खींच देंगे बेटा, इसको वेक्टर कहते हैं। तो R vector, vector means, vector means direction जो शो करता है, जो वेक्टर क्वांटिटी होती है, तो यह this is the vector. Okay, तो five I plus seven J plus ten K, this is the position vector. हो गया, क्लियर हो गया यहाँ तक। चलिए, तो दो चीज़ें हमने आपको सिखाया कि वस्तु मोशन में कब कहलाती है। तो वस्तु मोशन में तब कहलाती है जब उसका पोजीशन समय के साथ चेंज हो रहा होता है, बदल रहा होता है। पोजीशन और पोजीशन वेक्टर दोनों समय के साथ बदल रहे होते हैं तो वह बॉडी मोशन में कहलाती है। ठीक, पोजीशन कैसे बताओगे? तो पोजीशन बताने का तरीका मैथमेटिक्स में graph है बेटा, नाइन टेन टेंथ में पढ़े होंगे। पोजीशन बताने का ये तरीका है। कोई वस्तु का स्थान कैसे बताना है तो क्या करते हैं, क्या करेंगे, एक परपेंडिकुलर ड्रा कर देंगे, एक इस पर ड्रा कर देंगे, ये डिस्टेंस नाप लेंगे, ये डिस्टेंस, वस्तु यदि हवा में है तो जेड भी होगा, जेड भी नाप लेंगे, और जो भी वैल्यू आएगी वही उसका पोजीशन होगा। हो गया। चलिए अब इसके आगे, हाँ बेटा, straight line motion क्या होता है, तो बस, तो बहुत ही important lecture, straight line motion क्या होता है, तो जहाँ से Physics स्टार्ट होती है, बिल्कुल जीरो से मैं आपको समझाना शुरू कर रहा हूँ कि डिस्टेंस क्या होता है, डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, जहाँ से Physics स्टार्ट होती है। तो straight line motion की सारी मेन पॉइंट्स में हम आपको बताने जा रहे हैं। चलिए come on the point next. अब जब बॉडी मोशन में है, अभी अभी आपने देखा कि पोजीशन वेक्टर जब बदलता है, एफ मीन्स बदलता है, चेंज होता है, किसके साथ, टाइम के साथ, समय के साथ, टाइम के साथ बदलता है। तो जब यह बदलता है तब बॉडी किसमें कहलाती है बेटा, यही कंडीशन है किसका, यही कंडीशन है कि किसी वस्तु को हम कब कहते हैं कि वो मोशन में है, जब ये इक्वेशन फॉलो होता है तो हम कहते हैं कि वस्तु मोशन में है। अब आर बराबर क्या होता है, तो आप अभी अभी देखे हैं एक्स की वैल्यू जो भी कुछ रहे रख देना है और यहाँ आई कैप लगा देना है, प्लस वाई का मान जो भी कुछ रहे जे कैप लगा देना है, प्लस जेड का मान जो भी कुछ रहे रख देना है न्यूमेरिकल वैल्यू, पर यहाँ पर के कैप लगा देना है। हो गया, यह है पोजीशन वेक्टर बराबर इक्वल टू फंक्शन मीन्स बदलता है किसके साथ, समय के साथ। अब जा देखना बेटा, यहाँ पर यह तीन चीज़ें हैं ना, एक्स, एक्स, वाई और जेड है ना, तीन चीज़ें हैं ना। तो यहाँ पर मैं कहूँ आपसे कि टाइप्स ऑफ मोशन क्या होता है। अब मैं कहूँ आपसे ना कि टाइप्स ऑफ मोशन क्या होता है, तो क्या कहिएगा, टाइप्स ऑफ मोशन क्या होता है। तो टाइप्स ऑफ मोशन पहला कौन सा हो गया बेटा, तो पहला हो गया वन डी मोशन। ओके, इसी नाम से सारे straight line motion के वीडियो है बेटा, वन डी। तो वन डी मोशन, दूसरा क्या, टू डी मोशन, और तीसरा क्या, थ्री डी मोशन।
Three D motion. देखो बेटा, तो टाइप्स ऑफ मोशन, मोशन कितने टाइप के होते हैं? तो मोशन तीन टाइप के होते हैं। सवाल एक, कौन कौन? तो अब ऐसा हो सकता है, जैसे फॉर एग्जांपल देखना, जैसे मान लीजिए सपोज करिए कि यहाँ पर यह एक आदमी है और यह एक्स एक्सिस है और यह वाई एक्सिस है और ये जेड एक्सिस है। यहाँ यह आदमी खड़ा है और ये सीधे इधर जा रहा है इस पर, तो ये किस पर जा रहा है? एक्स पर जा रहा है। वाई में कोई चेंजिंग हो रही है? नहीं। जेड में कोई चेंजिंग हो रहा है? नहीं। आदमी किस पर चलता जा रहा है? आदमी एक्स पर जा रहा है, तो केवल एक्स बदल रहा है। यदि आदमी वाई पर जाना शुरू कर दे तो खाली वाई बदलेगा, और जेड पर जाना शुरू करेगा तो केवल जेड पे बदलेगा। मीन्स जैसे फॉर एग्जांपल ये ब्लैक बोर्ड क्या है? एक्स एक्सिस है। अब देखिए मैं यहाँ पे खड़ा हूँ और मैं चल रहा हूँ, हम्म? देखिए मैं चल रहा हूँ तो मैं किस पे चल रहा हूँ? एक्स एक्सिस पर मैं चल रहा हूँ, तो केवल एक्स बदल रहा है ना। लेकिन मैं यदि इधर चलना शुरू करूँ तो वाई बदल रहा है ना। मैं इधर चलना शुरू करूँ तो केवल एक्स बदल रहा है। जब मैं इधर चलना शुरू करूँ तो वाई बदल रहा है। ओके, तो जब कभी कोई बॉडी ऐसी इस तरह से मोशन करती है कि केवल एक ही बदले, आइदर एक्स और वाई और जेड, क्या चाहे एक्स चाहे वाई चाहे जेड, केवल एक बदले, एक ही कोऑर्डिनेट में चेंजिंग हो रहा हो, एक ही कोऑर्डिनेट में चेंजिंग हो रहा हो, तब ऐसे मोशन को कहते हैं क्या? तब ऐसे मोशन कहते हैं बेटा वन डी मोशन। तो वन डी मोशन का मतलब क्या निकला? देखो, तो वन डी मोशन का मतलब क्या निकला कि व्हेन, हाँ, when only one coordinate, when only one coordinate changes, changes with time, time either, either x or y or z, चाहे x चाहे y चाहे z, तो इसे कहते हैं वन डी मोशन। दूसरा अब एग्जाम्पल इसका वन डी मोशन का क्या हुआ, इसी को कहते हैं बेटा क्या, straight line motion. इसको क्या बोलते हैं? Straight line motion. अब straight line motion सीधे, जैसे मान लीजिए सीधा वाई पर हम चल रहे हैं तो straight line motion, इधर जा रहे हैं तो सीधा straight line motion. अब ऊपर सीधे जा रहे हैं तो भी तो हुआ ना सीधा लाइन, तो वो भी तो straight line motion हुआ। तो जब बस तो हमको सीधे ऊपर थ्रो करते हैं, सीधे ऊपर जाती है या ऊपर से सीधा नीचे आती है, वह भी क्या होती है? Straight line motion ना। तो अब देखो बेटा, तो अब इसे एक हो, अब सड़क पे, सड़क पे है, सड़क पे कार जा रही है स्ट्रेट, सीधा कार जा रही है, सीधा स्कूटी जा रही है, सीधा साइकिल जा रहा है, क्या straight line motion.
और एक बॉल को हमने सीधा ऊपर थ्रो किया, सीधा straight ऊपर गया है और straight ऊपर से आ रहा है, वह भी तो straight लाइन हुआ। तो लेकिन जब ऊपर जाता है तो वहाँ पर पृथ्वी का acceleration, acceleration due to gravity काम करता है, स्मॉल जी, तो उसे कहते हैं एक्सेलरेशन ड्यू टू gravity, यानी कि वर्टिकल straight line motion. तो मोस्ट straight line motion दो टाइप के, पहला कौन हॉरिजॉन्टल और दूसरा कौन vertical straight line motion. Vertical straight line motion. तो पहली बात कि straight line motion होता क्या है। कोई भी ऐसा मोशन जब भी कोई वस्तु इस प्रकार से मोशन करती है कि उसका केवल एक ही कोऑर्डिनेट बदलता है, चाहे एक्स चाहे वाई चाहे Z. Means when body moves such that it, it, it's only one coordinate changes with the time, either x or y or z, then that is called straight line motion. There are two types of the straight line motion. On the ground, in the on the ground just parallel to parallel to earth, that is the straight line motion, horizontal straight line motion. And if when a ball projected straight up or straight down, that is the vertical straight line motion. So there are therefore there are two types of the straight line motion: horizontal straight line motion, car, bus, scooty, train, हवाई जहाज, straight, और बॉल का थ्रो करना ऊपर, तो this is the vertical straight line motion. Okay, चलिए नेक्स्ट पॉइंट। अब है पॉइंट हम लोगों का कि टू डी मोशन क्या होता है। चलिए अब टू डी का एग्जांपल देखा जाए। टू डी का ये था straight line motion. तो straight line motion कितने टाइप के? दो टाइप के ना। Straight line motion कितने टाइप के बेटा? दो टाइप के। कौन कौन? हॉरिजॉन्टल straight line motion और वर्टिकल straight line motion. चलिए अब टू डी मोशन क्या होता है तब? तो व्हेन जैसे यह वन, जैसे वन डी डिफाइन किए हैं वैसे ही टू डी को डिफाइन करिए। When, when two coordinates, when two coordinates changes, changes with, with time, when two coordinates change with time, अब उसमें कौन कौन से हो सकते हैं? आइदर, आइदर एक्स वाई और, और बोल, और बोलिए वाई जेड और जेड एक्स ना, तब कहते हैं उसको टू डी मोशन। अब इसका कोई एग्जाम्पल, सर्कुलर मोशन, वृत्तीय गति।
एक रस्सी ले लीजिए, रस्सी, रस्सी में मास बांध दीजिए, बांध दिया, and just revolving around the head, हाँ ऐसे घुमाइए जैसे बच्चे खेलते हैं, ऐसे बांध के रस्सी में घुमाते हैं, तो just revolving around the head keeping height constant, this is performing circular motion. The circular motion is the best example of the two D motion. Why, why it is two D? Because जब देखिए, जब ये मास इधर जा रहा है तो एक्स बदल रहा है, जब इधर जा रहा है तो वाई बदल रहा है, तो इसे चक्कर मार रहा है ना, तो एक्स भी हुआ और वाई भी हुआ, तो एक्स भी बदल रहा है और वाई भी बदल रहा है, बदल रहा है। ओके, तो this is the two D motion. अब तो इसका मतलब ये हुआ कि इसके टू डी के लिए एग्जाम्पल लिख दिया जाए सर्कुलर मोशन, सर्कुलर मोशन है ना। अच्छा, सर्कुलर मोशन के अलावा देखिए ये सर्कुलर मोशन, ये सर्कुलर मोशन है बेटा। जैसे मान लीजिए कि ये है एक्स और ये है वाई, तो देखिए दोनों बदल रहा है ना। देखिए इधर जा रहा है, जब ये मान, मान लीजिए किसी समय मास यहाँ पर है, इधर देखिए इधर जा रहा है तो ये एक्स बदल रहा है, अब यही घूम गया तो वाई बदल रहा है, ये देखिए वाई बदल रहा है, एक्स भी बदल रहा है, वाई भी बदल रहा है, एक्स भी बदल रहा है, वाई भी बदल रहा है, दोनों चेंज हो रहे हैं, है ना। देखिए दोनों चेंज हो रहे हैं ना। ओके, देखिए दोनों चेंज हो रहे हैं। अब यहाँ देखिए मान लीजिए यहाँ पर है तो एक्स की वैल्यू कितनी होगी, इतना, वाई की वैल्यू इतना, ये वाई का मान, ये एक्स का मान। जब यहाँ पर है तब, जब यहाँ पर है तब देखिए ऐसे मिला दिया, मिला दिया, ये इतना क्या है वाई, एक्स का मान क्या है जीरो, यानी कि इस बिंदु पर क्या है एक्स बराबर जीरो, और क्या है केवल वाई, ये इतना वाई है। इस पर भी क्या है, ये इतना वाई है, इस पर क्या है, ये इतना एक्स है, वाई जीरो है यहाँ पर। यहाँ पर क्या बोलिए कोऑर्डिनेट, यहाँ पर बोलिए क्या होगा, देखिए केवल यहाँ से ये मूल बिंदु है, ओरिजिन है, ओरिजिन से देखिए एक्स की दूरी है, लेकिन वाई, वाई पर नहीं जाना है, वाई जीरो है, मीन्स कि एक्स जीरो है इसका, तो दोनों बदल रहे हैं ना। चलिए ये टू डी का एग्जाम्पल हो गया। अब जा देखिए, जैसे मान लो कि यह है एक्स, यह है एक्स, यह है वाई, ये कोई आदमी खड़ा है, दोनों के बीच में जा रहा है, हाँ दोनों के बीच में जा रहा है। देखिए तो जब दोनों के बीच में जाएगा तो अब जब यहाँ था, देखो बेटा एक्स भी बदल रहा है, वाई भी, यहाँ पहुँचा तो एक्स भी और वाई भी ना, और आगे गया एक्स भी और वाई भी, तो ये भी किसका एग्जाम्पल है, टू डी का। जा रहा है सीधा straight, लेकिन दो एक्सिस के बीच में जा रहा है, तो दोनों चेंज हो रहे हैं, वाई भी चेंज हो रहा है और एक्स भी चेंज हो रहा है। तो किसका एग्जाम्पल हो गया, टू डी का एग्जाम्पल हो गया। ओके फैंटास्टिक, टू डी हो गया बेटा। अब जस्ट ऐसे ही अब बोल दीजिए थ्री डी क्या होगा, when, when all coordinates, When all coordinates x, y, z changes, changes with time, when all coordinates changes with time, यानी कि जब x, y, z तीनों चेंज हो रहे हैं उस समय के साथ, तो इस, तब उसे क्या बोलेंगे? तब उसे बोलेंगे three D, three D motion. तीनों बदल रहे होंगे। अब तीनों क्या बदलेंगे? एग्जाम्पल इसका कोई ले लिया जाए तो एग्जाम्पल है बेटा इसका प्रोजेक्टाइल ना बेटा, क्या है? प्रोजेक्टाइल। अब यहाँ पर यह तीन एग्जाम्पल आपके सामने हैं। एक है straight line motion, दूसरा देखा आपने सर्कुलर मोशन और तीसरा देखा आपने प्रोजेक्टाइल। यह तीनों आपके तीन कंटिन्यूअस चैप्टर हैं। तो नीट के सिलेबस में पहला चैप्टर बेटा, पहला चैप्टर है वन डायमेंशन, दूसरा चैप्टर है प्रोजेक्टाइल, तीसरा चैप्टर है सर्कुलर मोशन। तो अब आपका आज चैप्टर शुरू होता है number one, one dimensional motion यानी straight line motion. तो चैप्टर शुरू होता है बेटा one dimensional motion, one dimensional motion यानी straight line motion. तो अब straight line motion दो होंगे, straight line motion दो होंगे, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल। हम्म, आ जाओ बेटा। अब है हम लोग का पॉइंट straight लाइन। अब हम लोग का एग्जांपल straight line motion. तो यह कितने टाइप हो गए बेटा? नंबर वन क्या हुआ? नंबर वन हुआ horizontal straight line motion, horizontal straight line motion, okay. और, और नंबर दो पर क्या हो गया? नंबर दो पर vertical, vertical straight line motion, horizontal straight line motion, vertical straight line motion. अब सवाल है कि horizontal straight line motion, vertical straight line motion, vertical तो जब कहीं पर भी त्वरण एक्सेलरेशन ना, तो जब कभी एक्सेलरेशन ए बराबर जी बन जाता है बेटा, तो इसी को कहते हैं वर्टिकल straight line motion. और जब एक्सेलरेशन ए कुछ भी रहे, कुछ भी रहे, और जानते हैं कि जी का मान क्या होता है बेटा, जी बराबर होता है 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। मीन्स कि जब वह मोशन पृथ्वी के ग्रेविटी के इन्फ्लुएंस में होता है तब उसे कहते हैं ना वर्टिकल straight line motion. यानी vertical straight line motion means क्या कि मोशन अंडर gravity. मोशन क्या दूसरा, दूसरा नाम क्या है इसका, मोशन अंडर, दूसरा नाम क्या है बेटा, motion under gravity. Okay fantastic. अब चलिए तो कोई ले लिया जाए, दोनों एक ही हैं, जो भी चीज़ यहाँ पर होगी वही चीज़ यहाँ पर होगी। अंतर यहाँ होगा कि यहाँ पर एक्सेलरेशन जो भी कुछ होगा ए बराबर एफ बाई एम होगा न्यूटन्स लॉ वाला, और जबकि यहाँ पर, यहाँ पर ए का मान बिल्कुल फिक्स होगा 9.8, जिसको हम लोग लगभग 10 मान लेते हैं, तो ए बराबर हम लोग ले लेते हैं सिंपलिसिटी के लिए 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर ना, बस इतना ही अंतर है, दोनों के फार्मूला सब कुछ एक है। अब चलिए तो अब चैप्टर के अंदर चला जाए, straight line motion में horizontal straight line motion chapter के अंदर चलते बेटा। अब देखते हैं कि उसके अंदर क्या होता है। बिल्कुल ही मैं आपको जीरो से शुरू किया हूँ बताना। यदि आपकी Physics बहुत ही अच्छी है, इंडिया के आप टॉपर स्टूडेंट हैं, first rank holder, no problem, आपको मजा आएगा, जब करके जम करके पढ़ाई इस पे होगी, Physics की धुनाई किया जाएगा मिलकर दोनों लोग। और यदि ना, यदि यह आप जीरो जानते हो Physics, नो प्रॉब्लम, क्योंकि बेटा बिल्कुल ही जीरो से स्टार्ट करेंगे, पहुंचाऊंगा, पहुंचाऊंगा आपको हम उस लेवल पर जहां की आगे Physics की ज़रूरत आपको नहीं है। क्यों? या तो आपको आई, आई I T में जाना है, या नहीं तो आपको नीट में जाना है ना, नहीं तो T G T, P G T वगैरह कुछ पेपर देना होगा आपको, नहीं तो एन डी ए में देना होगा, नहीं तो सी यू ई टी में देना होगा बेटा। तो जो भी एग्जाम है जहाँ पर Physics है ना, आप उसको टॉप करेंगे, ये मेरी गारंटी है। क्लियर? तो चलिए, तो हाँ फर्स्ट क्लास, आइए चलिए देखा जाए और आगे। हाँ बेटा, तो यह चैप्टर वन डी नाम से, वन डी नाम से बहुत सारे क्वेश्चन सब मैं पीछे करवाया हूँ बेटा। तो वन डी आप क्या करेंगे, आप पी हंड्रेड Physics पर जाएंगे बेटा, वहाँ वन डी चैप्टर, तो वन डी चैप्टर जब बोलेंगे कि वन डी ना, one D motion, P hundred Physics पर वन डी खोजिएगा तो पी, पी हंड्रेड Physics पर जाइए, फिर वन डी, आप सब आ जाएगा आपके सामने। फिलहाल मैं यहाँ पर बहुत सारी चीज़ आपको बताने ही जा रहा हूँ, चलिए आ जाइएगा। चलो बेटा, जब भी कहीं पर कोई बॉडी मोशन करती है, जब भी कहीं पर कोई बॉडी मोशन करती है तो क्या चीज़ सबसे पहले होना है? मोशन कर कोई बॉडी कर रही तो पहले तो डिस्टेंस होना है, फिर डिस्प्लेसमेंट होना है। सवाल यह है कि what do you mean by the distance. Class six में आप पढ़े हुए थे कि डिस्टेंस क्या होता है और डिस्प्लेसमेंट क्या होता है। तो मैं एक बार रिवाइज कर देता हूँ बेटा कि क्या डिस्टेंस क्या होता है और डिस्प्लेसमेंट क्या होता है।
डिस्टेंस क्या होता है और डिस्प्लेसमेंट क्या होता है? Total length of the way, total length of way, total length of way, रास्ते की कुल लंबाई को डिस्टेंस कहते हैं। और यह कैसी क्वांटिटी होती है? यह स्केलर होता है बेटा। स्केलर का मतलब होता है कि जिसमें ना केवल न्यूमेरिकल वैल्यू रहे, न्यूमेरिकल वैल्यू रहे, दिशा हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता, लेकिन फिलहाल डिस्टेंस में दिशा नहीं होती, डायरेक्शन नहीं होता। स्केलर होने में तो अब स्केलर और वेक्टर में बात बता दो बेटा क्या होता है यहाँ पर, तो चलो मैं, मैं बता ही दूँ बेटा पहले। चलो बेटा देखो स्केलर क्या होता है, अलग से नोट करो जल्दी से। स्केलर क्या होता है? स्केलर वो होता है जिसके पास न्यूमेरिकल वैल्यू हो, न्यूमेरिकल वैल्यू हो, न्यूमेरिकल वैल्यू यानी उसे कहते हैं मैग्नीट्यूड। मैग्नीट्यूड यानी हिंदी में कहेंगे बेटा उसके पास परिमाण हो ना। नंबर दो, इसके पास डायरेक्शन हो। तो चलो बेटा स्केलर बता रहे हैं ना, तो स्केलर में क्या केवल न्यूमेरिकल वैल्यू के, न्यूमेरिकल वैल्यू हो यानी कि मैग्नीट्यूड हो, डायरेक्शन में और मे not, direction हो भी सकता है या नहीं भी हो सकता है। अब नंबर तीन पे आ जाओ। नंबर तीन पर vector addition law, vector addition law बेटा कि आर बराबर under root A square plus B square plus two A B cos theta को फॉलो करता हो। जहाँ पर थीटा क्या है, जैसे मान लो वेक्टर, यह वेक्टर ए है, यह कोई वेक्टर बी है ना, इनके बीच का एंगल थीटा है, तो इन दोनों का रिजल्ट कितना, रिजल्टेंट वेक्टर कितना हुआ, ये हुआ वेक्टर are ना बेटा, ये हुआ वेक्टर are. तो वही यह बता रहा है कि आर बराबर under root A square plus B square plus two A B cos theta. तो जब ये तीनों चीज़ें होती हैं, चलो बेटा एक सेकेंड, हम लोग क्या देखने जा रहे थे बेटा, स्केलर देखे हैं ना, तो चलो ये हटा दिया जाए, तो इसको हटा दिया जाए या हम इसको चलो ऐसे कर देते हैं बेटा, इसको पहले हम वेक्टर ले लेते हैं, वेक्टर का लिखा गया है तो वेक्टर ले जाए। चलो बेटा, तो पहली बात देखो वेक्टर क्या होता है। तो वेक्टर में न्यूमेरिकल वैल्यू मैग्नीट्यूड होना जरूरी है, डायरेक्शन, तब यहाँ पर डायरेक्शन तो ऐसे लिया जाएगा कि डायरेक्शन होना जरूरी है, डायरेक्शन मस्ट तब हो जाएगा। देखो बेटा, तो डायरेक्शन मस्ट ना, अब डायरेक्शन जब वेक्टर बोलेंगे तो डायरेक्शन मस्ट हो गया। तो देखो बेटा, तो नंबर वन भी हो, नंबर टू भी हो और यह भी हो, तीनों सेटिस्फाई होना चाहिए। तो जब कहीं पर ये तीनों बातें सेटिस्फाई होती हैं तो वह कहलाता है वेक्टर, ध्यान देना। लेकिन स्केलर, अब सवाल है कि स्केलर क्या है तब, स्केलर तो नंबर वन मैग्नीट्यूड हो हंड्रेड परसेंट, नंबर दो डायरेक्शन डायरेक्शन मे और मे नॉट, हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। और नंबर तीन डज not, या वेक्टर एडिशन लॉ बोलते हैं बेटा, इसको बोलते हैं वेक्टर, वेक्टर एडिशन लॉ बोलते हैं, इसको बोलते हैं वेक्टर एडिशन लॉ। तो देखो, तो वेक्टर स्केलर बनने के लिए क्या जरूरी है? स्केलर बनने के नंबर एक मैग्नीट्यूड हो, नंबर दो डायरेक्शन मे आर मे नॉट, हो भी सकता नहीं भी, और नंबर तीन does not follow, does not follow vector addition law, does not follow vector addition law, यानी कि इसको न फॉलो करता हो। तो यदि यह कंडीशन है स्केलर होने का और यह कंडीशन बेटा वेक्टर होने का, नोट करो जल्दी फास्ट। हाँ, एक पूरा कॉपी बना लीजिए, सब कुछ लिखते जाइए। तो मैं बिल्कुल ही जीरो से उन बच्चों के लिए शुरू किया हूँ जिनका स्ट्रेट लाइन नहीं पढ़े हुए हैं, अभी नहीं पढ़ पाए थे, पीछे है वीडियो, लेकिन मान लो नहीं पढ़ पाए बेटा, तो मैं आपके लिए एक स्पेशल वीडियो बना दे रहा हूँ यहाँ पर उन बच्चों के लिए जिनका छूटा हुआ स्ट्रेट लाइन अभी नहीं पढ़ पाए हैं, तो वह मैं उनको फिर से बता दे रहा हूँ ना। लेकिन वन डे आप सर्च कर करके बेटा आठ दस वीडियो है स्ट्रेट लाइन मोशन के, दस वीडियो हैं कम से कम, उनको आप सब वीडियो सब पढ़ डालिएगा। तो पहले वन डी पढ़िएगा, फिर प्रोजेक्टाइल होगा, वहाँ पर प्रोजेक्टाइल पढ़िएगा, फिर सर्कुलर मोशन का वीडियो है बेटा, सर्कुलर मोशन पढ़िएगा, सब कुछ दिया है। हो गया, पहुँच गए सब लोग यहाँ तक? आ जाओ बेटा। अब हम बात कर रहे थे, हम लोग डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट की बात कर रहे थे। हाँ, अब मैं आपसे पूछूँ कि इलेक्ट्रिक करंट बोलो क्या है। देखो बेटा, इलेक्ट्रिक करंट बोलिए तो electric current I, I scalar है कि वेक्टर? बोलो बेटा, आई इस आई। तो आप क्लास नाइन्थ टेंथ पास किए होंगे, तो क्लास टेंथ में भी होंगे बेटा, तो क्लास टेंथ में देखे होंगे जहाँ पर भी करंट सर्किट दिखाता है रेजिस्टेंस प्रतिरोध, तो देखते होंगे वहाँ पर करंट को लिखता है पाँच एम्पियर, चार एम्पियर, दो एम्पियर, तीर का निशान जरूर रहता है। तो जैसे मान लो कि लिखा गया ऐसे करंट का मान आई बराबर लिखा गया पाँच एम्पियर, फाइव एम्पियर, तो फाइव न्यूमेरिकल वैल्यू हो गया और एम्पियर उसकी यूनिट हो गई। तो देखते होंगे कि वहाँ पर तीर का निशान जरूर लगा रहता है, तो एरो भी है यानी दिशा भी है, तो न्यूमेरिकल वैल्यू भी है, दिशा भी है, तो यह क्या है, स्केलर की वेक्टर? हाँ जल्दी बोलिए।
स्केलर की वेक्टर? जल्दी बोलो बेटा, जल्दी बोलिए। हम्म, स्केलर है, ओके, फर्स्ट क्लास, हाँ स्केलर है। अब मन में सोच रहे हो कि, कि सर क्यों स्केलर है, उसमें तो न्यूमेरिकल वैल्यू भी है और डायरेक्शन भी है, दोनों है, तो फिर क्यों आप स्केलर बोल रहे हैं, वेक्टर बोलिए। हाँ बेटा बिल्कुल सही कह रहे हो ना, बिल्कुल सही हो, स्केलर भी है, हाँ, न्यूमेरिकल वैल्यू भी है, न्यूमेरिकल वैल्यू भी है और डायरेक्शन भी है, दोनों है ना, दोनों हैं, लेकिन तीसरी चीज़ नहीं है ना, तीनों होना चाहिए ना। तो तीसरा इस लॉ को फॉलो नहीं करता, तो चूंकि यह करंट उस लॉ को फॉलो नहीं करता बेटा, इसीलिए करंट क्या होता है, इलेक्ट्रिक करंट। लिखो वहां पर, लिखो बेटा जल्दी लिखो, electric current is scalar quantity because it has numerical value and direction, but it does not follow vector addition law, vector addition law R equal to under root, under root a square plus b square plus 2ab cos theta, where, where theta is the angle between vector A and vector B. Okay, clear हो गया बेटा? चलो अब हम बात कर रहे थे बेटा, हम लोग का मेन टॉपिक क्या है, straight line motion. और straight line motion में हम लोग समझने जा रहे थे कि, अ, डिस्टेंस क्या है और डिस्प्लेसमेंट क्या है। चलिए तो आइए फिर से देखते हैं बेटा, डिस्टेंस क्या है और डिस्प्लेसमेंट क्या है। चलो बेटा, तो डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट क्या है आइए देखते हैं। तो डिस्टेंस अभी अभी लिखा हम लोग बेटा कि डिस्टेंस क्या है ना, तो डिस्टेंस क्या लिखे हम लोग कि distance the total length of the way, रास्ते की कुल लंबाई। कोई भी वस्तु जब चलती है तो रास्ते में जितना डिस्टेंस, जितनी रास्ते की उसकी कुल लंबाई वो चलती है, वो टोटल लंबाई को ना उसका डिस्टेंस कहा जाता है। और डिस्टेंस कैसा है तो डिस्टेंस स्केलर है। और क्या होता है स्केलर तो आप जानते हैं। तो डिस्टेंस क्या है, डिस्टेंस क्या है बेटा, तो distance total, total length of way, रास्ते की कुल लंबाई। कैसी क्वांटिटी है यह, स्केलर है। ओके, यूनिट क्या है, मीटर। चलिए अब डिस्प्लेसमेंट क्या है, डिस्प्लेसमेंट क्या है बेटा, तो शॉर्टेस्ट लेंथ लिखिए आगे, shortest, shortest length between, between initial, initial and final position, Shortest length between initial and final position. तो बेटा डिस्प्लेसमेंट क्या है? Shortest length between initial final position. अब फॉर एग्जांपल, फॉर एग्जांपल देखिए, सपोज करिए कि यहाँ एक आदमी खड़ा है, वह पहले गया है ए, ए पर खड़ा है, पहले गया है ए से बी पर, बी से गया है सी पर, सी से गया है डी पर। ये 10 मीटर है, यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक ये 20 मीटर है, यहाँ से यहाँ तक वह 50 मीटर है, और इसको मिलाते हैं तो 5 मीटर आता है। मैं आप कहूँ कि इसका टोटल डिस्टेंस क्या है, टोटल डिस्प्लेसमेंट क्या है। हाँ, एक बात और नोट करो बेटा, यहाँ पर डिस्प्लेसमेंट क्या है, ये है वेक्टर क्वांटिटी है। ये वेक्टर यानी कि दिशा भी होगी, मैग्नीट्यूड भी होगा और वेक्टर एडिशन लॉ को फॉलो भी करेगा। अब क्या हुआ इसके बाद, चलिए अब मैं कहूँ कि डिस्टेंस कितना हुआ, तो जब डिस्टेंस कैलकुलेट करना होगा तो total length of the way, तिरछा उर्छा इधर उधर जो भी चला हुआ हो सब जोड़ दीजिए। चलिए जोड़िए, ten metre, ten metre plus, देखिए ten metre plus twenty metre, twenty metre plus fifty metre, fifty metre, सबको जोड़ दीजिए। फिफ्टी मीटर कितना हो गया बेटा, दस बीस तीस और पचास अस्सी, eighty metre, eighty metre. This is the this is the distance. But what is the displacement? शुरू में यहाँ था, अंत में यहाँ है, डायरेक्ट इसको मिला दिया, डायरेक्ट मिला जो भी आया that is the displacement. तो डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ, डिस्प्लेसमेंट हो गया बेटा, यह है डिस्प्लेसमेंट, तो डिस्प्लेसमेंट बराबर फाइव मीटर। ओके, तो this is concept of the distance and displacement. Next, अगला पॉइंट, चलो बेटा नेक्स्ट पॉइंट। हाँ बेटा, अब जब कोई वस्तु मोशन कर रही होती है तो वह डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट कवर करती है, तो उसमें स्पीड भी होगी और वेलोसिटी भी होगी। स्पीड बराबर क्या होता है बेटा, distance upon time, time interval ना, मीन्स कि delta x upon delta t, या ऐसे भी लिखा था बेटा d x by d t, unit क्या, मीटर पर सेकेंड, और डायमेंशन क्या होता है, M L T power minus one. बेटा ये अब आ जाओ, वेलोसिटी क्या होता है बेटा, वेलोसिटी होती है डिस्टेंस बजाय डिस्प्लेसमेंट होता है इसमें, डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम। ओके, और सब कुछ वैसे ही दिखेगा इसमें भी।
Metre per second M L T power minus one. ये क्या है? वेक्टर। क्या है वेलोसिटी है ना बेटा? ये है वेक्टर और ये है स्केलर। मीन्स कि एक सेकेंड टाइम को यदि एक सेकेंड कर दिया, टाइम इंटरवल को यदि एक सेकेंड कर दिया जाए तो एक सेकेंड में चली गई दूरी, एक सेकेंड में चली गई डिस्टेंस ही क्या कहलाता है? स्पीड कहलाता है। और एक सेकेंड में चला गया विस्थापन ना बेटा, ये विस्थापन है, डिस्प्लेसमेंट है, तो डिस्प्लेसमेंट वेक्टर क्वांटिटी है, तो एरो लगा दीजिए ना। तो एक सेकंड में कवर किया गया विस्थापन डिस्प्लेसमेंट को क्या कहते हैं? वेलोसिटी कहते हैं। तो वेलोसिटी कैसी क्वांटिटी है? वेक्टर, और वो क्या है? स्केलर। ओके, आ जाओ बेटा नेक्स्ट पॉइंट। अब जानते हैं कि सबसे न्यूटन के पहले गैलीलियो था, साइंटिस्ट गैलीलियो गैलीली, न्यूटन के पहले। जिस साल गैलीलियो का डेथ हुआ, तो जब डेथ हुआ ठीक उसी समय न्यूटन पैदा हुआ। इटली का साइंटिस्ट था गैलीलियो और, और यहाँ इंग्लैंड का साइंटिस्ट था न्यूटन। तो इटली में वो जिस साल मरा यानी कि डेथ हुई, उसी साल न्यूटन पैदा हुआ। गा-, जहाँ तक काम किया था गैलीलियो, तो गैलीलियो ने ये स्पीड क्या है, डिस्टेंस क्या है, एक्सेलरेशन क्या है, रिटार्डेशन क्या है, यह सारी चीज़ें थ्योरेटिकली प्रूव किया था किसने? गैलीलियो ने। तो पूरा थ्योरेटिकल कंसेप्ट दिया गैलीलियो, लेकिन वह कोई फार्मूला नहीं बनाया। तो जहाँ तक वो काम छोड़ा था, ठीक जैसे लगता था कि गैलीलियो गैलीली की आत्मा, उसका सोल फिर से ना रीबर्थ, फिर से जन्म लिया न्यूटन के रूप में, बचे हुए अपने काम को दोबारा पूरा किया हुआ। तो ये इसकी हिस्ट्री है बेटा ना। तो इसलिए कहते हैं कि जो straight line motion है, इसके इक्वेशंस को सबसे पहले देने वाला साइंटिस्ट कौन है ना, तो एक बार गैलीलियो खुद दिया और फिर, फिर से पुनर्जन्म लिया, किसके रूप में? न्यूटन के रूप में आया, और न्यूटन के रूप में आ करके अपने बचे हुए काम को, अपने बचे हुए काम को वह फिर से पूरा किया। <laughs> बचे हुए काम को फिर से पूरा किया। हाँ अच्छा बेटा, अब देखो एक्सेलरेशन क्या है, एक्सेलरेशन क्या है और रिटार्डेशन क्या है। तो अब एक्सेलरेशन की बात कर लें कि एक्सेलरेशन क्या है। चलिए बेटा, तो एक्सेलरेशन बराबर क्या होता है? रेट ना, rate of change of velocity. तो acceleration is the rate of change of velocity, means क्या? एक्सेलरेशन ए बराबर delta V change in velocity upon in time interval of the change.
Metre per second square, this is the unit ना बेटा। अब देखो ऐसे भी ले सकते हैं, ए बराबर क्या, V two minus V one upon T two minus T one, ऐसे भी तो ले सकते हैं, ऐसे भी ले सकते हैं ना, या और कैसे ले सकते हैं, ऐसे कितने टाइप्स हम लिख सकते हैं। तो ए बराबर delta V by delta T, पहला टाइप तो यही हो गया, दूसरा टाइप बेटा ए बराबर और क्या लिख सकते हैं, हाँ दूसरा ए बराबर D V by D T, वही चीज़ ऐसे लिखो या ऐसे लिखिए, ए बराबर D two X by D T square, ऐसे लिखो बेटा, ये तीसरा फार्मूला हो गया। चौथा फार्मूला ऐसे लिख दो, ए बराबर V D V by D X. ये चार तरह से आप इसको लिख सकते हैं। ये तो दोनों एक ही चीज़ें हैं, delta V by delta T ये लिखो, अच्छा D V by D T लिखो बेटा। ए बराबर D two X by D T यानी कि डिस्प्लेसमेंट के फॉर्म में, एक्स डिस्प्लेसमेंट है टी टाइम है, या ए बराबर वी के फॉर्म में, वेलोसिटी के फॉर्म में देखना बेटा, ए बराबर V D V by D X लिखते हैं। या चार तरह से हम इसी इक्वेशन को लिख सकते हैं एक्सेलरेशन को। अब जा देखना, यह एक्सेलरेशन है ना, एक्सेलरेशन है ना। अब यहाँ पर ज-, देखिए तो एक्सेलरेशन का मतलब होता है रेट ऑफ चेंज, यानी एक्सेलरेशन हम तब कहते हैं, देखो ना एक्सेलरेशन, एक्सेलरेशन हम तब कहेंगे, एक्सेलरेशन हम तब कहेंगे जब वेलोसिटी बढ़ती है, यानी कि एक्सेलरेशन तभी हम कहेंगे कि जब वेलोसिटी ना इंक्रीजेज अवश्य, मीन्स, मीन्स we to का मान we to we one से ज़्यादा होना चाहिए, तो V two should be greater than V one, यानी कि बाद वाली वेलोसिटी पहले वाले वेलोसिटी से ज़्यादा होती है तो एक्सेलरेशन कहते हैं। अब जैसे मान लीजिए कि एक सेकेंड में पाँच मीटर पर सेकेंड वेलोसिटी बढ़ गई, तो पाँच मीटर क्या, क्या कहलाया, पाँच मीटर पर सेकेंड स्क्वायर क्या कहलाया बेटा, that is the acceleration. तो एक्सेलरेशन अब, अब जब घट जाता है वही, मान लीजिए बाद वाली वेलोसिटी we to घट गई, पहले वाली ज़्यादा थी बाद वाली कम थी, तो उसे कहेंगे रिटार्डेशन। क्या? रिटार्डेशन, तब उसे कहेंगे रिटार्डेशन, जिसे हिंदी में कहते हैं मंदन, यानी वेलोसिटी घट रही है। तो रिटार्डेशन मीन्स क्या, रिटार्डेशन किसे बोलते हैं, negative, negative acceleration. Negative acceleration is called retardation. Negative acceleration is called retardation, यानी कि इसी को डी एक्सेलरेशन कहते हैं बेटा, इसी को डी एक्सेलरेशन कहते हैं।
बेटा इसी को डीएक्सेलरेशन कहते हैं। ओके, रिटार्डेशन मीन्स कि ए का मान इसमें क्या हो जाना है, नेगेटिव माइनस होना बेटा। ए का मान, ए क्या है, एक्सेलरेशन। एक्सेलरेशन जब माइनस हो जाता है उससे रिटार्डेशन कहते हैं। अब माइनस कब होगा, जब we to का मान पहले वाले से कम हो जाएगा, यानी कि जब we to velocity decrease करती है तो इसे रिटार्डेशन बोलते हैं। ओके, अब आ जाओ बेटा, इनमें जितना भी स्पीड है, वेलोसिटी है, डिस्टेंस है, डिस्प्लेसमेंट है, एक्सेलरेशन है, रिटार्डेशन है, इन सब में सबसे पहला संबंध बताने वाला साइंटिस्ट कौन था? तो थ्योरेटिकली इस सब में सबसे पहले संबंध बताने वाला साइंटिस्ट था गैलीलियो गैलीली। लेकिन मैथमेटिकल प्रूफ इसका दिया क्या था किसने? मैथमेटिकल प्रूफ, मैथमेटिकल प्रूफ दिया इसको, इसका न्यूटन ने। तो जब कहें कि मैथमेटिकल प्रूफ इसका किसने दिया सबसे पहले तो कहेंगे न्यूटन, और जब कहें कि इसको देने वाला साइंटिस्ट कौन था, यानी कि मैथमेटिकल प्रूफ ना कहे ना, फार्मूला ना पूछे, तब कहेंगे कि इसका जो थ्योरी देने वाला साइंटिस्ट था वो था गैलीलियो गैलीली। हो बेटा, आ जाओ और आगे चले। तो गैलीलियो क्या कहता है, तो अब लिख दीजिए equation, equation of motion, equation of motions. Okay, तो number one, v equal to U plus minus A T. क्यों, कहाँ से आया? देखो बेटा, आया कहाँ से, प्रूफ इसका देखते जाइए कहाँ से आया। आप जानते हैं कि ए बराबर होता है delta V by delta T होता है। एक्सेलरेशन बराबर क्या होता है, देख रहे हैं ना, ए बराबर delta V by delta T. तो डेल्टा वी बराबर कितना हुआ, ए टी क्रॉस मल्टीप्लाई कर दी, ए इंटू डेल्टा टी हो गया। डेल्टा वी बराबर जानते हैं क्या होता है, फाइनल वेलोसिटी को वी बोलते हैं और इनिशियल वेलोसिटी को यू बोलते हैं। तो v minus you बराबर ए इंटू डेल्टा टी, तो v बराबर कितना हुआ, ये उधर गया, u plus A delta T. लिखने के लिए शॉर्टकट v बराबर u plus A T. Okay, तो this is a proof of equation number first, this is proof of equation number first. तो इक्वेशन गैलीलियो का इक्वेशन, इक्वेशंस ऑफ मोशन कौन दिया, किसने दिया इसको, Galileo, Galileo Galilei. Okay, Galileo Galilei के द्वारा दिया गया। गैलीलियो गैलीली ने क्या दिया बेटा, इस, इसकी थ्योरी दिया, इसकी थ्योरी और proof, proof mathematical, mathematical proof देने वाला साइंटिस्ट कौन था, न्यूटन।
newton. Okay, तो पहला इक्वेशन v बराबर u plus minus A T हो गया, v बराबर u plus minus A T. Okay, जब ये तो हॉरिजॉन्टल मोशन के लिए हो गया, जब यही, जब यही वर्टिकल मोशन होगा तो क्या होगा, तो अब देखिए v बराबर u plus minus G T हो जाना है, बस एक स्थान पे g हो जाएगा। अब प्लस कब रहेगा, जब एक्सेलरेशन होगा, माइनस कब, जब रिटार्डेशन होगा। नंबर सेकंड, यदि वहीं से ऐसे ही प्रूफ किया जाए, देखो बेटा अब यहाँ पे आगे देखिए, अब दो नंबर को मैं प्रूफ कर रहा हूँ, दो नंबर आपको याद होगा, नहीं याद है बेटा, याद करो जल्दी से। यस बराबर क्या होता है, U T plus half A T square ना। यदि वर्टिकल मोशन हो रहा है तो क्या होगा, वर्टिकल के लिए हाइट बोलेंगे और इसके लिए डिस्टेंस बोलेंगे, तो एच बराबर क्या, U T plus minus, plus कब जब एक्सेलरेशन होगा, माइनस कब जब रिटार्डेशन होगा, तो plus minus half G T square, यानी एक स्थान पे जी हो जाना है। अब नंबर थर्ड का क्या हुआ, we square बराबर U square plus minus two A S, ये हो गया वर्टिकल मोशन के लिए we square बराबर U square plus minus two G H, ये तीन इक्वेशन हो गए। अब एक इक्वेशन जो मोस्ट इंपॉर्टेंट और बनाया गया बेटा ना, और बनाया गया चौथा मोस्ट इंपॉर्टेंट, वो क्या है, तो एस एन बराबर U plus minus A upon two in the bracket two N minus one, ये हो गया। और वर्टिकल के लिए एच एन बराबर U plus minus G by two, two N minus one. Okay, तो there are only four equations, there are only four equation, यही चार इक्वेशन नोट करिए बेटा जल्दी से। तो हाँ नोट कर लीजिए, हो गया। चलो बेटा अब जा देखना, अब यहाँ पर अभी हम लोग का पहला इक्वेशन मिला था, देखिएगा v बराबर u plus A T, पहला इक्वेशन पाया था बेटा, जानते हो कि v बराबर क्या होता है बेटा, d x by d t होता है, इक्वल टू क्या, u plus A T. देखा बेटा, अब जा देखना डी एक्स बराबर कितना हुआ, डी टी उधर भेज दीजिए, u into D T plus A T into D T लिख सकते हैं ना बेटा, डी टी से आप मल्टीप्लाई। देखो बेटा अब अभी मैं पीछे अभी पता नहीं बेटा आप आ, डिफ्रेंशिएशन इंटीग्रेशन पढ़े हैं कि नहीं पढ़े हैं ना, तो ये सब मैं पढ़ाया हूँ, पीछे पीछे वीडियो में चले जाएंगे तो आपको जब मीन्स कि जो यहाँ पर कहाँ पर मिलेगा आपको वन डी में, तो one D P hundred physics पे जाइए, गूगल पे चले जाइए, चाहे यूट्यूब पर चले जाइए ना, तो चाहे गूगल पे जाइए चाहे यूट्यूब पर जाइए, या अपनी हमारी वेबसाइट है बेटा उस पर चले जाइए W W W dot P hundred physics dot live पर, वहाँ पे चले जाइए, किसी पे जाइए, गूगल पे जाइए, पी हंड्रेड Physics सर्च कर दीजिए, कर दिया तो पी हंड्रेड Physics जो ही सर्च करेंगे मेरा चैनल आ जाएगा, मैं आपके सामने आ जाऊँगा। वहाँ पर तुरंत ही ना तो वहाँ पर यूट्यूब पर पहुँचा देगा गूगल, गूगल पे, गूगल, यूट्यूब पर चले गए और वहाँ पर तुरंत ही चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो जब ही मैं वीडियो डालूंगा तो तुरंत आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगा, बेल दबा दीजिए तो तुरंत आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा बार बार, कंटिन्यू इंपॉर्टेंट चीज़ें कोई मिस नहीं होंगी। फिर क्या करिए उसके बाद में, अब वहाँ पर यूट्यूब पर जा कर के पी हंड्रेड Physics खुला हुआ है तो पी हंड्रेड Physics में ना पी हंड्रेड Physics ये तो लिख दीजिए वहीं पर कि P hundred physics one dimensional motion या वन डी कर दीजिए, तो one D straight line motion सब कुछ सामने आ जाएगा आपके, ठीक है। कुछ भी पढ़ना चाहिए। अब जैसे मान लीजिए कि यूट्यूब आपका खुला हुआ, पी हंड्रेड Physics खुला हुआ बेटा, पी हंड्रेड Physics पर गए हुए हैं तो वहीं पर लिख दीजिए पी हंड्रेड Physics, और फिर वहाँ पर पी हंड्रेड Physics लिख दिया, फिर स्पेस दे करके वहीं पर लिख दीजिए सर्कुलर मोशन, तो सर्कुलर मोशन चैप्टर आ जाएगा। अब सर्कुलर मोशन का पूरा एक पास आ जाएगा, पढ़िए जम करके, ठीक है। फिलहाल यहाँ पर क्या है आज ये देखिए, तो इंटीग्रेशन डिफ्रेंशिएशन यहाँ बहुत सारी चीज़ें ना, ये वन डी चैप्टर बहुत बड़ा चैप्टर बेटा, straight line motion बहुत ही बड़ा चैप्टर है। तो मैं पीछे सब कुछ पढ़ा चुका हूँ, लेकिन ना मैं या किसी बच्चे के डिमांड पर मैं आज फिर से उसको रिवाइज कर रहा हूँ। तो मैंने इसको रिवाइज कर दिया बेटा पीछे, लेकिन पूरा आठ दस एपिसोड में है तो पूरा पढ़ डालिएगा। वहाँ पर डिफ्रेंशिएशन, इंटीग्रेशन, graphical analysid सब कुछ वहाँ दिया हुआ। मैं यहाँ पर इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बातें जो बेस होती है, जहाँ से शुरुआत होती है, मैं वहाँ यहाँ पर आपको एक बार फिर से दे रहा हूँ, ठीक है ना। और इसमें वैसे तो हम लोग का शेड्यूल में कौन सा चैप्टर चल रहा है, शेड्यूल में चैप्टर चल रहा है Newton's law of the motion. Schedule chapter हम लोग का न्यूटन्स लॉ ऑफ मोशन, तो न्यूटन्स लॉ ऑफ the motion में नाइन्थ एपिसोड आ चुका बेटा, दसवां एपिसोड आने वाला है। तो इसी के बाद में कल आएगा दसवां episode, Newton's law of motion part ten. बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही इंपॉर्टेंट सारे एपिसोड इसमें आ रहे हैं, सब सब के सब, और पीछे जो भी है वो सब के बहुत ही इंपॉर्टेंट है, सब पढ़ डालिए बहुत ही अच्छी तरह से। चलिए आ जाए। अब यहाँ पर देखो बेटा, तो ये dx क्या कहता है इंटीग्रेट करने के लिए, तो dx तो जब कुछ बगल में नहीं रहता है तो dx खुद जब इंटीग्रेट होता है बेटा तो उसका बन जाता है x, और इक्वल टू देखो u constant है, u क्या है प्रारंभिक वेग इनिशियल वेलोसिटी। अब यहाँ पर dt देखो बेटा, ये dt, dt का क्या हो गया t plus, देखो बेटा यहाँ पर t का कितना होता है तो जानते हो टी स्क्वायर बाई टू, यानी कि one half a t square हो गया ना। देखो बेटा ये ऐसे कर दो, तो अब देखिए क्या, एक सेकेंड बेटा, पूरा कर दीजिए, यहाँ लगा दीजिए साइन ना, देख लो तो इंटीग्रेशन की साइन बेटा, ये इंटीग्रेशन की साइन है, और एक्स बराबर U T plus half A T square. तो this is the proof of the equation number second, S equal to U T plus half A T square. अब जब देखो तो जब प्लस लेंगे कब, कब लोगे प्लस, जब एक्सेलरेशन होगा, कब लोगे माइनस, जब रिटार्डेशन होगा, यानी कि जब वेलोसिटी घट रही होगी तो माइनस, जब वेलोसिटी बढ़ रही होगी तो प्लस। अब यह इक्वेशन और नंबर दो इक्वेशन, पहला और दूसरा, यानी कि यह वर्टिकल मोशन के लिए है, ये हॉरिजॉन्टल मोशन के लिए है, ठीक बेटा। अब जा देखना, तो ये मोशन, तो पहला इक्वेशन दूसरा इक्वेशन, यह किस फॉर्म में होता है, वेक्टर, ये भी किस फॉर्म में होता है बेटा, वेक्टर। और जो यहाँ पर स्क्वायर वाला है तीन नंबर, ये होता है स्केलर, और ये भी किस फॉर्म में होता है, वेक्टर, ये भी किसमें, वेक्टर। ओके, चलिए तीनों इक्वेशन हो गए, बना लिया। अब आइए, हाँ बेटा चलो, अब इसके बाद देखो क्या है, straight line motion ना। अब इसके बाद देखो क्या है भाई, बहुत ज़रूरी ज़रूरी चीज़ है, मैं बेटा यहाँ पे बता रहा हूँ आपको। हम्म, अब देखना, अब एक पॉइंट है बेटा हम लोगों का कि चलिए अब इक्वेशन, अब हम इसको यूज कैसे करेंगे। यह जो इक्वेशन आया हुआ है ना बेटा, ये जो इक्वेशन आया हुआ है, हम इसको यूज कैसे करेंगे, आ जाओ दिखाता हूँ आपको कैसे यूज करेंगे। अब कुछ एग्जाम्पल ले लिया जाए, लिखिए एग्जाम्पल नंबर फर्स्ट, लिखिए एग्जाम्पल नंबर फर्स्ट लिख दीजिए कि a car is moving, example ले लिया जाए कुछ, a car is moving with constant acceleration, constant acceleration 5 meter per second square, constant acceleration 5 meter, a car is moving with constant acceleration 5 meter per second square. Let car starting from rest, starting from rest ना, रेस्ट, then क्या कह रहा है नंबर एक, नंबर एक वेलोसिटी, देखो बेटा वेलोसिटी एट टी बराबर 4 सेकेंड, 4 सेकेंड का वेलोसिटी बताओ। नंबर दो डिस्टेंस distance travel in five second, पाँच सेकेंड में चली गई दूरी बताओ। चलो नंबर तीन, distance, distance travelled in fifth second, यह पाँच सेकेंड है और यह फिफ्थ सेकेंड है ना। लेट का, लेट क्या लिखा बेटा, let car, let car starting from rest then, तब वो तीन चीज़ें आपसे पूछ रहा है, ये तीन चीज़ें आपसे पूछ रहा है ना। चलिए वेलोसिटी क्या रहा है कि वेलोसिटी टी बराबर चार सेकंड में वेलोसिटी बताओ। नंबर दो में कह रहा है कि distance travel in the five second, number third में कह रहा है कि distance travel in fifth second, पांचवा सेकंड और पाँच सेकंड। चलिए जल्दी से आंसर मार दीजिए फटाफट, तीनों पार्ट निकाल दीजिए बेटा, आंसर मारो जल्दी। हो गया? हाँ करिए तुरंत। देखो अब जैसा देखिए बेटा, हाँ कैसे करोगे, आ जाओ एक एग्जांपल जल्दी जल्दी मैं आपको बता रहा हूँ बेटा। क्यों? क्योंकि ऑलरेडी आठ दस वीडियो बेटा वन डी नाम से पढ़ा हुआ है स्ट्रेट लाइन पढ़ने के लिए, straight line motion के कम से कम आठ दस वीडियो होंगे, आप चले जाइए फट तुरंत सब पढ़ डालिए वहाँ पर। हाँ चलो बेटा ना, वैसे हम मैं इसमें बीच बीच में आपको कराते रहेंगे सब कुछ, लेकिन पीछे सब कुछ बना हुआ है बेटा ना, वहाँ पर उतना पढ़ डालिए, फिर हमको कमेंट करके आप बताइएगा ना, उतना पढ़ डालिए पहले कि पूरा पढ़ डालिए और फिर कमेंट करके बताइए कहाँ कोई प्रॉब्लम है तुरंत हमको लिख दीजिए, कमेंट डाल दीजिए कि सर इस वीडियो का ये चीज़ मेरे समझ में नहीं आया, मैं तुरंत आपको दूसरा वीडियो बना करके डाल दूंगा और बता दूंगा, वहाँ पर तुरंत बता दूंगा ना, या सॉल्व करके मैं भेज दूंगा, व्हाट्सअप पे अपने मैं डाल दूंगा, अपना व्हाट्सअप नंबर दे दूंगा, उस पर मैं डाल दूंगा, या वीडियो ही बना दूंगा, नया दूसरा वीडियो बना दूंगा बेटा उस टॉपिक का। चलो आ जाओ, ओके हो गया। चलो भाई तो अब कर चुके होंगे। देखिए एक कार, एक car is moving with constant acceleration, car के पास एक्सेलरेशन है ना, कार के पास एक्सेलरेशन है five metre per second square. Let car starting from rest, यानी क्या कह रहा है कि शुरू वाली वेलोसिटी, शुरू वाली वेलोसिटी स्टार्टिंग फ्रॉम रेस्ट मतलब कि इनिशियल वेलोसिटी जीरो है। अब आपसे क्या पूछा बेटा, कैसे क्वेश्चन को सॉल्व किया जाता है। Physics में, Physics में बच्चे को होता क्या बेटा प्रॉब्लम कि Physics तो बच्चा थ्योरी तो थोड़ा पढ़ भी लेता है, जब न्यूमेरिकल बन के सामने आता है तो नहीं समझ पाता है कि मैं कैसे लगाऊं, कुछ नहीं, बहुत आसान होता है। क्वेश्चन को अच्छी तरह से दो बार पढ़ो बेटा ना, ना दो बार जरूरी है तो एक बार पढ़ लो, ओके। एक बार क्वेश्चन को पढ़ो और क्वेश्चन में देखो कि क्वेश्चन में देखेंगे कि आपको कुछ दिया हुआ होगा, यानी कि यह एक्सेलरेशन है तो जानते हो कि एक्सेलरेशन को ए से लिखा जाता है, ए है, एक्सेलरेशन है। फिर देखो स्टार्टिंग फ्रॉम रेस्ट, यानी कि इनिशियल वेलोसिटी प्रारंभिक वेग शून्य है, इनिशियल वेलोसिटी जीरो है, दो चीज़ तो ऐसे कंफर्म हो गई। अब फिर देखिएगा कि क्वेश्चन में कुछ दिया होगा और कुछ पूछ रहा होगा, कह रहा है वेलोसिटी बताओ कब, इतने समय पर। देखिए अब समय भी दिया है, वेलोसिटी दिया है।
तो देखा जाता है कि क्वेश्चन में क्या दिया है। बस जब भी Physics का न्यूमेरिकल सॉल्व करिए तो देखो कि क्वेश्चन में दिया क्या है और पूछ क्या रहा है। देखो बेटा क्वेश्चन में दिया है क्या, टी, देखो टी का मान दिया है फोर, you का मान दिया है जीरो, ए का मान दिया है फाइव और पूछ रहा है वेलोसिटी। वेलोसिटी पूछा मतलब कि फाइनल वेलोसिटी। अब जैसे बताओ कोई ऐसा इक्वेशन जानते हो कि जिसमें प्रारंभिक वेग हो, इनिशियल वेलोसिटी you हो, एक्सेलरेशन भी हो, फाइनल वेलोसिटी भी हो, समय भी हो, जानते हो कुछ? अभी अभी पढ़े हो, v बराबर u plus A T. बस तुरंत लिख दो ना कि v बराबर u plus A T. Plus क्यों, माइनस क्यों नहीं? इसलिए कि एक्सेलरेशन बोला है। यदि ब्रेक मारा होता तो रिटार्डेशन होता, और जब रिटार्डेशन होता तो यहाँ माइनस लिखते, यानी कि जब वेलोसिटी घटेगी तो माइनस, यदि बढ़ेगी तो प्लस। देखो बेटा हो गया, पहचान जाओगे तुरंत। अब देखो ये वाली वेलोसिटी पूछ रहा है v बराबर u का मान कहा है कि स्टार्टिंग फ्रॉम रेस्ट, यानी शुरुआत में जीरो था, आपकी स्कूटी खड़ी है, स्टार्ट करो, स्टार्ट किया तो टी बराबर जीरो पे, यानी कि जब आपने स्टार्ट किया उस समय उसकी वेलोसिटी क्या थी, रेस्ट में था, तो प्रारंभिक वेग यानी कि इनिशियल वेलोसिटी क्या थी, जीरो, तो जीरो। अब एक्सेलरेटर लिया कितने का, पाँच मीटर पर सेकेंड स्क्वायर का। इसका मतलब क्या हुआ कि एक सेकंड में पाँच मीटर प्रति सेकेंड, यानी कि एक सेकंड में पाँच मीटर वेलोसिटी बढ़ जाएगी उसकी। देखो तो प्लस क्या, ए का मान फाइव, टी का मान कितने सेकंड पर, देखो यहाँ कितने समय, टी बराबर फोर सेकंड पर, तो लिख दिया फोर, तो v बराबर क्या मिला, ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड। पहला आंसर हो गया बेटा, देखो हो गया पहला आंसर। दूसरे आंसर पर आ जाओ, distance travel in five second, पाँच सेकेंड। अच्छा इसमें क्या कह रहा है कि distance travel in fifth second, पांचवा सेकेंड में। मैं आपसे कहूं कि पचास लोग लाइन में हैं, पचास लोग लाइन में मान लो खड़े हैं, और मैं आपसे कहूं कि पचास पचासों आदमी को मिठाई बांटी है, तो पचासों के देंगे कि किसी एक को देंगे? मैं कहा हूं कि पचासों को मिठाई दीजिए, पचास आदमी को मिठाई दीजिए, पचासों को देंगे। अब मैं जब कहूँ कि पचासवें आदमी को मिठाई दीजिए तो फोर्टी नाइन को नहीं देना है, उनचास को नहीं देना है, पचासवें को मिठाई दीजिए। तो जब कभी कहा जा, कहा इसमें क्वेश्चन में रहे फिफ्थ, यानी कि डिस्टेंस ट्रेवल्ड इन फिफ्थ, यानी कि पांचवा, मीन्स कि पहला सेकंड नहीं लेना है, दूसरा भी नहीं लेना है, तीसरा भी नहीं लेना है, चौथा भी नहीं लेना है, कौन सा, पांचवा। पांचवा मीन्स एक अकेला होगा ना, पांचवा सेकंड एक अकेला है ना, चौथा अकेला है ना, पचासवां सेकंड एक अकेला सेकंड है ना। तो जब अकेला सेकंड में पूछे कि fifth second, tenth second, twentieth second, hundred second, तब इक्वेशन नंबर चार लगता है, एस एन वाला लगता है। और जब कहे पूरा समय हो यानी कि दस सेकेंड, तब लगाएंगे इक्वेशन नंबर दो, एस बराबर U T plus half A T square. और जब कहे दसवां सेकेंड यानी कि किसी एक में दसवें को मिठाई देवल देना है, तब लगाएंगे इक्वेशन नंबर कौन सा, इक्वेशन नंबर चार। चलो आ जाओ देखो अब तो डिस्टेंस, अब दो नंबर का आंसर कितना हुआ, तो कह रहा है कि distance travel in five, five मतलब टोटल एक भी लेना है, दो सेकंड भी लेना है, तीन चार पाँच, पाँचों में बताना है। तो अब लेंगे दो नंबर इक्वेशन, एस बराबर U T plus half A T square लेंगे तो हो गया ना। अब एस बराबर देखो you initial velocity zero बोला है तो ये तो जीरो हो गया, जीरो में टी से मल्टीप्लाई करेंगे जीरो हो जाएगा, और प्लस हाफ इंटू ए, ए का मान देखो पाँच दिया है बेटा, और टी कब देना है, पाँच में दिया है, फाइव ए भी है तो फाइव टी का स्क्वायर दिया बेटा। देखो अब एस बराबर कितना हुआ, हाफ इंटू फाइव का स्क्वायर करो twenty five, twenty five into five यानी कि one twenty five, one twenty five एक सौ पच्चीस हो गया, एक बटा दो यानी कि सिक्सटी सेवन, कितना हो जाएगा, sixty seven point five, sixty seven point five metre हो गया बेटा आंसर। बासठ हुआ ना बेटा, सिक्सटी टू पॉइंट फाइव, हाँ बेटा सिक्सटी टू पॉइंट फाइव हो गया ना, तो sixty two point five metre okay. अब आ जाओ, अब तीन नंबर का आंसर देखिए, distance travelled in five fifth second, देखो बेटा फिफ्थ, फिफ्थ मीन्स पांचवा, देखो अब एनवा, एनवा वाला फार्मूला लगेगा, मीन्स कि एस एंथ बराबर क्या, U plus A by two, two N minus one, ये लगेगा फार्मूला। तो यह इक्वेशन बहुत आसान Physics होती है बेटा, आप Physics बहुत आसान होती है, बस अच्छी तरह से शुरू से जीरो से समझने की ज़रूरत है। तो अब देखो अब यहाँ कौन सा है, एनवा, एनवा मीन्स दसवां, बीसवां, पचासवां। तो अब यहाँ पर कौन सा आपको बोला गया है, आपको बोला गया यस फिफ्थ, पांचवा सेकेंड में प्रारंभिक वेग इनिशियल राशि जीरो है, जीरो प्लस ए का मान दिया है देखो फाइव, तो फाइव बाई टू कर दीजिए। यहाँ पर क्या टू एन यानी कि two into five minus one, N बराबर फाइव क्यों है, क्योंकि पांचवा पूछा गया है तो एन बराबर फाइव हो गया। इसको सॉल्व कर दीजिए बेटा, देखो फाइव बाई टू हो गया, फाइव बाई टू बाहर है ही, हो गया। अब यहाँ पे देखो दो गुणे पाँच यानी कि ये हो गया कितना, टू इंटू फाइव टेन हो गया, टेन माइनस वन नाइन हो गया, और नाइन और nine into five forty five upon क्या, अपान टू, टू कितना आ जाएगा, forty, twenty two point, twenty two point five metre ना, twenty two point five metre. देखो बेटा तीनों आंसर हो गए।
हो गया, तीनों आंसर हो गए आपके। तो कैसे किया जाता है क्वेश्चन, आइए अगला क्वेश्चन नेक्स्ट। हाँ और आगे चला जाए, आ जाओ बेटा अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट एग्जांपल ले लिया जाए। अब लिखिएगा, अब वर्टिकल वाला straight line motion में, अब वर्टिकल straight line motion का एक न्यूमेरिकल लेने जा रहे हैं। चलो बेटा क्या है, a ball is freely falling from a height 125 metre. Okay, अब क्या कह रहा है, number 1, time, time taken to comes on the ground, जमीन पर आने में कितना टाइम लगेगा बेटा, पहला क्वेश्चन। नंबर 2, velocity of striking on the ground, ground पर किस वेग से टकराएगा। नंबर 3, velocity, velocity in last second, अंतिम सेकेंड में चल, अंतिम सेकेंड में चली गई वेलोसिटी नहीं बेटा, height, H, height, height in last second. और नंबर 4 पे रेशियो, देखो बेटा, ratio of height, height travelled in four, fourth second and, and four second, four second and fourth second. Okay, मार दो बेटा आंसर फटाफट, मारो तो जल्दी से। हाँ सॉल्व करिए एकदम वही, वही चार इक्वेशन है सब, वही चार इक्वेशन पे सब कुछ सॉल्व होना बेटा।
वही चार इक्वेशन, मात्र वही फोर इक्वेशन होते हैं। हो गया। चलिए मैं बता दूं जल्दी से, आ जाओ बेटा। देखो अब एक शब्द यहाँ पर आया है ना, एक शब्द यहाँ पर आया बेटा फ्री फॉलिंग ना, एक शब्द आया बेटा फ्री फॉलिंग। ओके, तो फ्री फॉलिंग होता क्या है? फ्री फॉलिंग नेचर में दो टाइप के होते हैं। पहला कौन, वस्तु को छोड़ दिया जाए, और दूसरा कौन, वस्तु को सीधा हॉरिजॉन्टल थ्रो किया जाए। जैसे मान लीजिए कि आप अपनी बिल्डिंग पे छत पे खड़े हो जाइए, हाथ में आप दो बाल ले लीजिए, एक को छोड़ दीजिए और एक को हॉरिजॉन्टल 20 मीटर पर सेकंड से थ्रो करिए। एक ही समय एक को छोड़ रहे हो, एक को छोड़ रहे हो और एक को 20 मीटर पर सेकंड से थ्रो कर रहे हो, जमीन पर पहले कौन गिरेगा? और थ्रो कैसा किए हो? बिल्कुल हॉरिजॉन्टल ना बेटा, दोनों फ्री फॉलिंग है। तो तो फ्री फॉलिंग यानी मुक्त रूप से गिरना। जैसे फॉर एग्जाम्पल देखो बेटा, ये चक है, देखो ऐसे ऐसे छोड़िए इसको, तो भाई अब हमको नीचे ज़मीन पे भेजना है तो दो तरीका है, एक तो हम वेलोसिटी दें इसको तेज़ी से फेंकें तो वह फ्री फॉलिंग नहीं कहलाएगा। फ्री फॉलिंग मीन्स अपने आप नीचे आए ना, अपने आप नीचे गिरे, वह है फ्री फॉलिंग ना बेटा, वह है फ्री, अपने आप नीचे गिर रहा वह है फ्री फॉलिंग। तो जब हम हॉरिजॉन्टल थ्रो करते हैं तो that is also called free falling. तो नेचर में दो तरह के फ्री फॉलिंग होते हैं बेटा, एक वस्तु को छोड़ दे और दूसरा हॉरिजॉन्टल थ्रो करे। तीन साल चार साल तैयारी करने के बाद भी बच्चों को नहीं समझ में आता है बेटा कि फ्री फॉलिंग क्या होती है ना, जो यहाँ वहाँ ना ओटा कोटा यहाँ वहाँ फालतू फालतू जगह पढ़ वढ़ करके बच्चे अपने आप को डिस्टर्ब कर लेते हैं ना फालतू टीचरों से। अब जोकरों से पढ़ेंगे तो क्या होगा? तो हमारे पास तीन साल चार साल बच्चा तैयारी करने के बाद आता है, कहता है सर जब क्लास पहले दिन पहले दिन बैठता है क्लास में तो फ्री फॉलिंग कहता है सर वेलोसिटी दे रहे हैं ना तो कैसे फ्री फॉलिंग कहलाएगा। मैं जानता हूँ कि कंसेप्ट ही गड़बड़ कर दिया है टीचरों ने, जोकराई करके मिमिक्री कर करके टीचर, हाँ मिमिक्री करते टीचर, तो कहीं बर्थडे मना रहे हैं तो कहीं मिमिक्री कर रहे हैं, तो कहीं वैसे चार आ करके कमेंट कर रहे हैं। मीन्स खाली बच्चे को इंगेज करना है, ट्रैप करना है, इंगेज नहीं ट्रैप, ट्रैप करते हैं, बच्चे के फ्यूचर ख़राब कर देते हैं। तो वो खुद ही नहीं पढ़े लिखे हैं, खुद ही नहीं पढ़े लिखे हैं ना बेटा, तो कहीं मैं उस ना कोई डिग्री है ना कोई पढ़ाई है, केवल आ, आ, हाथ में गोदना गोदवा करके मिमिक्री करते हैं, जोकराई करते हैं। तो जोकर कहीं पर होता ना, जैसे पिक्चर उक्चर में जानते हो कॉमेडियन रखा जाता है, हर पिक्चर वगैरह में देखोगे एक कॉमेडियन आता है, यानी बच्चों दर्शकों को हंसाने के लिए आता है बीच में। और जब हंसते हैं दर्शक हंसते हैं, जो व्यूअर होता है ऑडियंस हंसते हैं, लेकिन वो जानते हैं कि जोकर है <laughs> हंसते हैं लेकिन वो जानते हैं कि जोकर है यह। तो यही होता है बेटे।
लेकिन बच्चे हंसने में अच्छा लगता है, तो बच्चे जब तक समझते हैं तब तक देर हो चुकी होती है, तब तक Physics वगैरह गायब हो चुकी होती है। तो फिलहाल बेटा ऐसा नहीं करना, हम लोगों को बहुत सीरियसली एकदम ज़मीन पे रह करके पढ़ाई करनी होती है और बिल्कुल जीरो से एकदम से step by step step by step step by step concentrate होकर के समझने की ज़रूरत होती है। Physics तब आती है, कंसंट्रेट होकर के उसके कंसेप्ट को समझने पर Physics आती है। मिमिक्री करके जोकरई कर करके कोई नहीं पढ़ा सकता Physics, कदापि नहीं पढ़ा सकता, कदापि नहीं पढ़ा सकता बेटा, है कि नहीं? देख रहे हैं ना कि मैं क्या समझा रहा हूँ, क्या होती है Physics. फिलहाल कम ऑन the point. तो, आ, बात हो रही थी हम लोग बेटा फ्री फॉलिंग के। तो free falling, how many types are the free falling? There are two types of the free falling, there are two types of the free falling. Okay, a duster बेटा, जस्ट ड्रॉप this freely, मुक्त रूप से छोड़ दिया, अर्थ ने अपनी तरफ खींचा। अर्थ कोई वेलोसिटी नहीं है अर्थ के तरफ, यानी कि हर पृथ्वी की, पृथ्वी की प्रॉपर्टी होती है, अर्थ की प्रॉपर्टी होती है कि हर वस्तु को अपने सेंटर की तरफ खींचती है। तो कोई वेलोसिटी जब नहीं होती है उसके पास में अर्थ के सेंटर की तरफ, अपने आप वस्तु गिरती है, तो उसे कहते हैं फ्री फॉलिंग। अब पहला तो ये फिक्स है, ये होना ही है। अच्छा दूसरा क्या, देखिए ये हॉरिजॉन्टल, हम वेलोसिटी दे रहे हैं, हम चाह रहे हैं कि कभी गिरे ना, सीधा पृथ्वी के पैरेलल हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी दिया हूँ कि वो सीधा जाए ना, क्या गया सीधा? नहीं, तो हमने तो सीधा दिया है वाई एक्स, एक्स एक्सिस पर, और ये गिर रहा है नीचे वाई एक्सिस पर। वाई पर हमने कोई वेलोसिटी दिया है? नहीं। तो पहले वाले सिचुएशन में भी हमने वाई पर कोई वेलोसिटी नहीं दिया, इस सिचुएशन में भी हम कोई वाई पर वेलोसिटी नहीं दे रहे हैं, हम तो वेलोसिटी हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में दे रहे हैं ना। तो अर्थ अपने आप खींचा इसको, तो this is the also case of free falling. तो there are two types of the free falling in the nature. One is the, लिखो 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 फ्री फॉलिंग, कॉपी में लिखो फ्री फॉलिंग, लिख दिया, लिखो बेटा कॉपी में फ्री फॉलिंग लिखो, फ्री फॉलिंग। तो there are two types of the free falling. Number one drop the body, छोड़ दिया, और नंबर सेकंड लिखो हॉरिजॉन्टल थ्रो। और दोनों ही केस में जो टाइम लगेगा क्या होगा बेटा, जैसे मान लो यह कोई वस्तु है, हमने छोड़ दिया, ये अपने आप गिर रहा है, हाइट है एच, छोड़ दिया हूँ, हमने कोई वेलोसिटी नहीं दिया है, तो ये बराबर जीरो। सपोज करो कि हाइट है एच, तो एच बराबर क्या लिखोगे, एच बराबर सेकेंड इक्वेशन लगा दो जल्दी से, यू टी प्लस क्या हाफ ए टी स्क्वायर। तो एच बराबर क्या हुआ बेटा, zero plus half A T square हो गया। अब जा देखना, जीरो हटा दो, टी बराबर कितना हुआ यहाँ से देखिए, अंडर रूट क्या two H upon G. Okay, this is the case of the free falling. तो this is the free falling number, case number one. अब देखो बेटा यहाँ दूसरा केस, हमने बॉल को हॉरिजॉन्टल थ्रो किया, हाइट एच है, ग्राउंड से ऊंचाई एच है। देखो हमने हॉरिजॉन्टल थ्रो किया ना बॉल को, अब ये क्या किया, ऐसे जाएगा गिरेगा ग्राउंड पर, गिरा। देखो अब डाउनवर्ड नीचे की तरफ हमने कोई वेलोसिटी दिया है, नो, अकेला जी है। यहाँ पर भी देखो अकेला जी है, ये इसमें ना वेलोसिटी इधर दिया हूँ ना इधर दिया हूँ, इसमें वेलोसिटी हमने you x पर दिया हूँ, नीचे की तरफ मैंने कोई वेलोसिटी नहीं दिया है। यहाँ पर भी तो जी ही अकेला लेके जा रहा है, यहाँ मतलब ये क्या हुआ, यह भी क्या है, यह भी फ्री फॉलिंग है। तो टाइम यहाँ भी कितना लगे, कितना देर में वस्तु गिरेगी, two H upon G. Note करिए दोनों केस, जल्दी से बनाइए फिगर, बनाओ बेटा दोनों फिगर बना लो। फ्री फॉलिंग, हाँ बेटा फ्री फॉलिंग क्या होता है, मीन्स देख रहे हैं दोनों ही सिचुएशन में टी बराबर under root two H by G, और यहाँ पर भी देख रहे हैं बेटा टी बराबर under root two H by G. देख लिया, हो गया। चलो बेटा अब हटा दें। तो अब आप फ्री फॉलिंग समझ गए होंगे बेटा कि फ्री फॉलिंग होता क्या है। चलो अभी हटा दिया जाए फ्री फॉलिंग। जब भी कहीं शब्द आप देखिएगा फ्री फॉलिंग तो तुरंत बस, हाँ बेटा चलो अब देखना, अब आ जाइए। तो ज्यों ही आपने शब्द देखा बेटा फ्री फॉलिंग, ऊंचाई देखा कितना दिया है बिल्डिंग की, 125। कह रहा है कि time taken to comes on the ground, बस पहला वाला मार दीजिए तुरंत फटाफट निशान। टी बराबर होता है under root two H upon G होता है, बस वैल्यू पुट करिए, टी बराबर अंडर रूट टू एच एक सौ पच्चीस अपान जी मतलब दस, काट दीजिए पाँच, ये कितना हुआ पच्चीस, तो आया कितना अंडर रूट पच्चीस, मतलब कितना पाँच सेकंड। बस हो गया आंसर, पहला पार्ट हो गया। Time taken to comes on the ground five second, note करिए, हो गया। आ जाओ नेक्स्ट, हाँ बेटा चलो next, velocity of striking on the ground. देखो बेटा अब ये वस्तु छोड़ दिया हमने, गिर रही है वस्तु ना, ये वस्तु गिर रही है 125 मीटर की ऊंचाई से गिर रहा है ना, 125 मीटर ऊंचाई से गिर रहा। हमको बताना है कि स्ट्राइकिंग वेलोसिटी यानी किस वेलोसिटी से यहाँ ज़मीन पे टकराएगा वो। जैसे आप मान लीजिए कि बिल्डिंग पे खड़े हैं, अपनी छत पे खड़े हैं, एक बाल को आप गिरा दीजिए, जब गिराइएगा तो हाथ से आपने छोड़ा है, कोई वेलोसिटी नहीं दिया है, यू बराबर जीरो हो गया। अर्थ पृथ्वी के इन्फ्लुएंस में जी एक्सेलरेशन से वह वस्तु गिर रही है, और जी एक्सेलरेशन ऐसे मतलब क्या, 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, यानी कि एक सेकंड में 9.8 मीटर वेलोसिटी बढ़ जाती है। यदि 10 मान लिया जाए तो एक सेकंड में 10 बढ़ जाती है। तो पहले में वेलोसिटी 10 हो गई, दूसरे में क्या हुआ 10 और बढ़ गई, तीसरे में 10 और बढ़ गई, चौथे में 10 और बढ़ गई, पाँचवें में 10 और बढ़ गई। और ऐसे ही पूछ रहा कि ज़मीन पर जब टकराएगा तो वेलोसिटी उसकी क्या होगी। वेरी सिंपल, देखो बेटा वेलोसिटी क्या होगी, यू बराबर दिया है 0 और टी बराबर अभी अभी देखा हूँ, टी, टी बराबर कितना देर में पहुँचा था, अभी अभी 5 सेकंड लगा है। अब ये वेलोसिटी हमको बतानी है फाइनल वेलोसिटी, तुरंत v बराबर क्या u plus G T कर दीजिए बेटा। फ्री फॉलिंग 0 है, g का मान 10 है, t का मान 5 है, तो v बराबर कितना हो गया 50 मीटर पर सेकेंड हो गया बेटा, हो गया। That is the answer, second part हो गया। अब इसको चाहो तो v square बराबर u square plus two G H से भी निकाल सकते हो बेटा। कैसे, या तो यह प्रोसेस टाइम के द्वारा निकाल दो या नहीं ये वाला लगा दो, थर्ड वाला यहाँ से भी आ जाएगा आंसर। You का मान जीरो बेटा जीरो हो गया, टू इंटू टेन इंटू क्या एच एक सौ पच्चीस, वी बराबर अंडर रूट कितना, देखो बेटा दस गुणे दो, हम्म, बीस हो गया, एक सौ पच्चीस, पच्चीस सौ हो गया, तो वी बराबर देखो बेटा पचास मीटर पर सेकेंड। तो यह भी प्रोसेस और यह भी, दोनों में से कोई लगा दो। हाइट तो पता ही है तो चाहिए यह लगा दीजिए, या नहीं टाइम मालूम है पाँच सेकंड में गिर जाता है तो ये लगा दीजिए, दोनों पता है बेटा। आ गया, हाँ नोट करो जल्दी, आ जाओ नेक्स्ट। हाँ चलो बेटा, अब, अब देखो हाइट इन लास्ट सेकेंड, तीसरा पार्ट।
तीसरा हाइट इन लास्ट सेकेंड। देखो बेटा, जब हम इस बाल को छोड़े हैं तो जमीन ग्राउंड पर कितने देर में टकराया है? टी बराबर फाइव सेकेंड में टकराया है। तो लास्ट सेकेंड, लास्ट पता करना पड़ेगा ना। कुछ आदमी लाइन में खड़े हैं, मैं कहूँ आपसे कि लास्ट कौन है तो गिनिए one two three four five, मान लीजिए पांच आदमी हैं तो पांचवा लास्ट है। तो अब मैं जब कोई वस्तु ऊपर से गिराई जा रही है और ये कहा जाए कि लास्ट सेकेंड में कितनी हाइट, तो अब आपको क्या करना होगा, लास्ट सेकेंड पता करना होगा पहले कि लास्ट सेकेंड क्या है। चलो बेटा, तो हम लोग अभी भी निकाले थे ना, यह एच बराबर एक सौ पच्चीस दिया ही है मीटर, तो लास्ट हम लोग अभी अभी निकाले थे, कितना आया था, पाँच सेकेंड। तो लास्ट हमारा ये पता है कि पांचवा लास्ट है। अब क्या कहिएगा, एच एन बराबर लास्ट वाला, लास्ट मतलब क्या, लास्ट मीन्स क्या, एंथ, एनमा मान लिया जाए लास्ट है, तो u plus g by two और क्या टू एन माइनस वन, तो एच फिफ्थ बराबर क्या बेटा, देखो यू का मान फ्री फॉलिंग जीरो है, जी दस बटा दो और two into five minus one, तो क्या हुआ एच फिफ्थ बराबर ये हुआ फाइव हुआ, और यहाँ देखो five into two minus one nine, और नाइन इंटू फाइव कितना होगा बेटा, forty five, forty five metre. तो लास्ट में कितनी height, forty five metre, solve हो गया, हो गया। अब जा देखो बेटा और क्या कह रहा है, हाँ चलिए पहले इसे नोट करिए, हो गया। आ जाओ अब चार number part, four number part four, हाँ देखो अब क्या है कि ratio of height travel in four second, ध्यान देना बेटा फोर है और ये फोर्थ है, अंतर है कि नहीं। तो जब कहा जाए चार सेकेंड तब लगाएंगे इक्वेशन नंबर दो, और जब कहा जाए चौथा सेकेंड तब लगाएंगे इक्वेशन नंबर फोर। चलिए अब देखो हाइट नंबर वन, तो एच वन बराबर कितना, U T plus half G T square ना, तो H one U T, U का मान जीरो फ्री फॉलिंग है, plus half into g ten into four का होल स्क्वायर, तो एच वन बराबर कितना होगा बेटा, देखो ये फाइव हुआ इंटू सिक्सटीन यानी कि अस्सी मीटर हुआ।
ये कितने देर में, हाइट इन फोर सेकेंड। लिख देना बेटा, यहाँ पे क्या लिख रहा हूँ कि हाइट इन फोर सेकेंड, चार सेकेंड में बोला है। तो जब कहे चार सेकेंड, पाँच सेकेंड, बीस सेकेंड तो इक्वेशन नंबर दो, और जब कहे कि चौथा, पांचवा, आठवां, बीसवां, दसवां, तब इक्वेशन नंबर चार। अब जा देखिए फोर्थ में, तो height, height in fourth, height in fourth second, height in fourth second. अब क्या करोगे भाई, हाँ, हाइट इन फोर्थ सेकेंड, तब क्या करिएगा, हाँ लगा दो इक्वेशन नंबर फोर लगा दीजिए। देखिए एच फोर्थ बराबर क्या, U plus G by two, two N minus one. Okay, अब देखो बेटा एच फोर्थ बराबर क्या, U, U means zero plus G मतलब दो, हाँ G means ten by two, fourth है ना टू, फोर माइनस वन, कितना आएगा सॉल्व करो तो, ये हो गया पाँच, ये हुआ बेटा देखो आठ माइनस एक सात होगा, seven, seven into five thirty five, thirty five. अब क्या पूछा था, क्या था कि रेशियो ऑफ हाइट, पहले चार वाला और फिर फोर्थ वाला, पहले फोर फिर फोर्थ। तो अब फाइनल आंसर रेशियो बराबर कितना हुआ, पहले वाले का कितना आंसर आया है एट्टी, देखो बेटा एट्टी हो गया। दूसरे का आंसर कितना आया है थर्टी फाइव, देखो थर्टी फाइव हो गया बेटा। चलो फाइव से कट जाएगा सोलह, और यहाँ पे फाइव से seven, sixteen upon seven, that is the final answer. Okay fantastic, solve हो गया, हो गया। हाँ अब आ जाओ बेटा, और, और कुछ बातें बताऊंगा अब आपको यहाँ पे। हाँ ये पूरा chapter straight line motion, straight line motion बेटा वन डी मोशन करके ना बताया आपको कि वन डी मोशन करके जो है यह दिया हुआ है ना। अब आठ दस लेक्चर होंगे पूरा ना, पूरा आठ दस लेक्चर है one D straight line motion पर, और बहुत बड़ा चैप्टर है, बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है। क्यों? क्योंकि इसी चैप्टर पर पूरी Physics आपकी बेस्ट है। यही तो पहला चैप्टर है जहाँ फ्री फॉलिंग सब कुछ हम सीखते हैं बेटा ना। तो अच्छी तरह से पढ़ डालिए, कहीं कोई दिक्कत होगी किसी भी स्टूडेंट को, कहीं पर भी कोई दिक्कत हो, किसी भी स्टूडेंट बेटा कहीं पर भी कोई दिक्कत हो, आपकी कोई भी स्पेशल डिमांड हो, तो आप तुरंत हमको वहाँ कमेंट में लिख दीजिए ना, तुरंत लिख दीजिए कि हमको ये चाहिए आप ना बेटा, तुरंत मिलेगा आपको।
और हाँ, और एक बात मैं और अभी बता दूं, तो अभी, अभी यह चैप्टर आपको जैसे यूट्यूब पे पढ़ रहा है तो आपको मिल रहा है ना, और आप सब्सक्राइब किए हैं चैनल को, बेल दबाए हुए बेटा, तो नोटिफिकेशन मिल जाता होगा आपके पास में, तुरंत आपको मिल जाता होगा, कुछ भी छूटने नहीं पाएगा। तो सारे चैप्टर one hundred seventy, one hundred seventy six, one hundred seventy six, एक सौ छिहत्तर वीडियोज हो चुके हैं Physics के। पूरा सेकेंड ईयर का, पूरा क्लास ट्वेल्थ का पूरा वीडियो है, पूरा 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 कंप्लीट वीडियो बेटा। और क्लास फर्स्ट ईयर का कोर्स जो होता है नीट में, क्लास फर्स्ट ईयर वाला मैकेनिक्स वाला कोर्स, वेव अभी पूरी वेव आनी है, पूरा ऑप्टिक्स अभी आएगा, पूरा हीट एंड पूरा थर्मोडायनामिक्स अभी आएगा, पूरी फ्लूइड मैकेनिक्स अभी आ रहा है बेटा, नंबर वाइज बन रहा है। प्रेजेंट टाइम में चैप्टर कौन सा चल रहा है, न्यूटन्स लॉ ऑफ मोशन। और ये चैप्टर मैं बीच में क्यों पढ़ाया हूँ, यह चैप्टर मैं आज आपकी डिमांड पे दिया हूँ, आपके, आपने डिमांड किया इसलिए मैं दे रहा हूँ आपको। ऑलरेडी ये चैप्टर मैं डिस्कस कर चुका हूँ, लेकिन वो पीछे वीडियो में है तो आप तुरंत ही आपको मिल जाएगा, इसलिए मैं बना रहा हूँ इसको कि आप तुरंत इसको देख लीजिए। लेकिन खोजने का तरीका बताया बेटा ना, एक सौ छिहत्तर वीडियो है, तो आप पी, तो पी हंड्रेड Physics पर जाइए और पी हंड्रेड Physics में सर्च कर दीजिए। पी हंड्रेड Physics जब चैनल मेरा खुल जाए तब वहीं सर्च कर दीजिए, सर्च ऊपर होगा ना, तो सर्च में जाइए और वहाँ पर, आ, वहाँ पर वन डी मोशन कर दीजिए, आपको चैप्टर पूरा मिल जाएगा, पूरा जम करके पढ़ डालिए वहाँ पर आठ दस वीडियो जो भी कुछ होंगे, हो गया। अच्छा, अब इसके बाद एक बात और बता दूं बेटा यहाँ पे क्या कि ये जो चैप्टर अभी चल रहा है तो यह तो एक पूरी सीरीज चल रही है ना, ये पूरी हम पूरी कंप्लीट Physics, पूरी कंप्लीट Physics बेटा, पूरी कंप्लीट Physics, इंडिया के जो भी कंपटीशन है, common competition, NEET, I I T, C U E T, P G T, T G T, यानी कि एक पूरी Physics में डाल रहा हूँ बेटा। स्टैंडर्ड हम लोगों का क्या है, नीट और आई I T हमारा बेस है बेटा, यही मेन हम लोगों का बेस है। लेकिन बोर्ड के बच्चे जिनको बोर्ड देना है बहुत आराम से पढ़ेंगे, पूरा पढ़ सकते हैं। जो बच्चे सी यू टी एंट्रेंस एग्जाम में बी एस सी में एडमिशन के लिए जिनको जाना है, the best उनके लिए है ना। नीट के लिए रामबाण जानते हो बेटा चैनल है यह पी हंड्रेड Physics, और आई I T के लिए ना the best channel है बेटा, इसे अच्छा कोई चैनल नहीं है। हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन अभी अभी देखे होंगे आप। नीट 2022 का पेपर सबसे पहले इंडिया में सबसे पहले हमने सॉल्व करके दो घंटे के अंदर डाला है, तो आप देखे होंगे फास्टेस्ट सॉल्व ना लिखा हुआ है, वीडियो होगी साढ़े चार घंटे के आसपास का वीडियो है। तो फास्टेस्ट सॉल्व यानी कि जो ही नीट का एग्जाम हुआ है तुरंत, तो ऐसे ही 2021 का पेपर सॉल्व होगा, 2022 का पेपर सॉल्व होगा। पीजीटी Physics दो घंटे का टेस्ट होता है, टीचर की जो अपॉइंटमेंट होता है Physics के टीचर होगा, तो उसका पेपर होता है बेटा दो घंटे में उनको 125 क्वेश्चन उनको करना होता है। और स्टैंडर्ड क्या होता है, यही नीट का ही स्टैंडर्ड होता है ना, नीट का ही स्टैंडर्ड होता है बेटा। तो देखे होंगे कि साढ़े पाँच घंटे का एक वीडियो होगा, 125 क्वेश्चन पूरे होल Physics का है, एक सौ, साढ़े पाँच घंटे का वीडियो है बेटा ना, साढ़े पाँच घंटे का ना, five hours, five hours thirty minute का वीडियो है। तो मैंने एक सौ पच्चीसों क्वेश्चन वन सिटी में डायरेक्ट एक बार शुरू किया हूँ और एक सौ पच्चीसों क्वेश्चन सॉल्व किया हूँ। बहुत मज़ा आएगा आपको बेटा, उस वीडियो को जरूर दे डालना, क्वेश्चन नंबर एक से लेकर एक सौ पच्चीस तक। हाँ बेटा, जम करके पढ़ाई करिए, जम के पढ़ाई करिए ना। Physics तो मैं ऐसा बना दूंगा ना कि वो जादू है, बिल्कुल ये जादू होगी भाई Physics की। और जानते हो बेटा कि मैं सबसे बड़ी समस्या किस में होती है? Physics में। तो यदि आपका Physics अच्छा है तो सिलेक्शन पक्का है, Physics अच्छा है तो सिलेक्शन पक्का है ना। ओके, हाँ, अब इसके बाद में मैं आपको बताया था कि अपना पी हंड्रेड Physics का भी एप्लीकेशन ऐप नहीं बना हुआ बेटा, अभी ऐप बनना फॉर्मेशन हो रहा है उसका, मीन्स बन रहा है, अभी प्रोसेस में है। तो अभी जब ये ऐप बन जाएगा तो हम आप बताए थे आपको पहले पिछले वीडियो में हमने डिस्कस किया था कि जब ये ऐप बन करके आ जाएगा तो हम आपको वीडियो में इन्फॉर्म कर देंगे, सबके पास मैसेज चला जाएगा कि ऐप बन गया है। तो पूरे हिंदुस्तान के, हिंदुस्तान के बाहर या इंडिया का कहीं पर भी स्टूडेंट आप कहीं पर भी हो बेटा, तो आप सीधे ऐप पर एडमिशन ले सकते हैं। और जैसे हम लोग की क्लास चलती है ना फेस टू फेस, जैसे क्लासेस चलती है बेटा, तो वैसे ही शाम के टाइम में फिक्स टाइम में सात बजे, आठ बजे, नौ बजे, दस बजे ना बेटा, तो या चार बजे, चार बजे, तीन बजे, तीन बजे से शुरू होगा लगभग, तो तीन बजे से लेकर के दस बजे तक वीडियो चलेगा। तो अब क्या होगा, क्लास फर्स्ट ईयर का अलग होगा time table, class second year का उसके बाद अलग होगा, पहले फर्स्ट ईयर होगा, फिर सेकेंड ईयर होगा, फिर नीट होगा, फिर आईआईटी होगा। तो सबके लिए दो दो घंटे का टाइम होगा। तो आप जिस बैच में एडमिशन लेना चाहते हो बेटा वहाँ पर आप एडमिशन ले लेंगे। तो एडमिशन वगैरह की फ़ीस ना बहुत ही, बहुत ही नॉमिनल नेट के जो खर्चे होते होते बेटा, केवल बस बच्चों से वही लिया जाएगा। बच्चों को फ्री ऑफ कॉस्ट तो अभी भी मिल रहा है, बच्चों को यूट्यूब पर फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रहा है, और ऐप बन जाने के बाद भी लगभग फ्री ऑफ कॉस्ट ही होगा। तो उसमें रजिस्टर्ड एडमिशन लेना रहता है बच्चों को, और फिक्स टाइम पर लाइव क्लास चलेगी बेटा, फिक्स टाइम पर लाइव क्लास चलेगी। और यह बहुत जल्द ही स्टार्ट होने वाली है। ये मान के चलिए कि पंद्रह से बीस दिन, आज के डेट के बाद ही पंद्रह से बीस दिन लगेगा और ये हो जाएगा। मीन्स कि आज डेट है बेटा, आ, आज है, आ, आज है लगभग नौ या दस तारीख है आज, अगस्त नौ या दस अगस्त है आज ना। तो यह मान के चलिए कि अगस्त मंथ तक, लास्ट अगस्त तक ये हो जाएगा ना। तब तक आप यूट्यूब पर जम करके पढ़िएगा, उसके बाद एडमिशन हो जाएगा बेटा। एडमिशन जब हो जाएगा तो बिल्कुल ही वहाँ पर पूरे साल का, यानी कि पूरे साल का एक सेशन का, पूरा एक सत्र का बेटा दस महीने की फीस केवल नौ सौ से दस सौ रुपये के आसपास होनी है, कुछ होगी ना, बाद में डिसाइड होगा अभी। मतलब यह है कि एक हज़ार के नीचे ही होना बेटा, नौ सौ के आसपास फीस होगी, नौ सौ रुपये केवल फीस होगी बेटा। उसी में पूरी नीट की Physics नौ सौ रुपये में पढ़ना है, यानी कि एक साल की पूरी पढ़ाई, दस महीने की पूरी पढ़ाई करना। तो नीट वाले बच्चों को जब एग्जाम देना होता है तो वह नीट वाले बैच में एडमिशन लेंगे। तो नीट वाला जो बैच होगा बेटा, तो उस समय पूरा फर्स्ट ईयर पूरा सेकंड ईयर एक ही साल में पढ़ेंगे। आज जो क्लास फर्स्ट ईयर का बच्चा एडमिशन लेगा तो खाली क्लास फर्स्ट ईयर का पढ़ेगा फाउंडेशन वाला। आज जो क्लास सेकंड ईयर में एडमिशन लेगा वो खाली क्लास सेकंड ईयर का पढ़ेगा। आज जो नीट बैच में एडमिशन लेगा बेटा, वो पूरा फर्स्ट ईयर पूरा सेकंड ईयर पूरा दस महीने पढ़ डालेगा एक बार में। और जो ऐसे ही आईआईटी का बैच होगा बेटा टारगेट, तो वो ट्वेल्थ पास वाला बैच होगा।
तो जो, जो, अ, ट्वेल्थ पास वाला बैच होगा बेटा, वो साल भर में उनके पास पूरी कंप्लीट Physics उनको मिल जाएगी। ऐसे आईआईटी वालों को भी पूरी कंप्लीट Physics मिलेगी। और फीस कितनी होगी? फीस होगी नौ सौ रुपये, पूरे साल भर की फीस होगी बेटा nine hundred rupees approx only, only, only. तो हम लोग वहाँ पर पढ़ेंगे ना, एप्लीकेशन पर, ऐप पर पढ़ेंगे, डेली लाइव क्लास पढ़ेंगे। और अभी यहाँ रिकॉर्डेड वीडियो लेक्चर देखिए, मैं अभी, आ, ये लेक्चर में डाल रहा हूँ, अभी अब मैं अपलोड करने जा रहा हूँ, अभी आपको तुरंत ही अपलोड करूँगा, एक घंटे के अंदर आपके पास पहुँच जाएगा ना, नोटिफिकेशन आ जाएगा। तब तक आप इस पर जम करके पढ़िए, पूरी Physics मैं इस पर भी दे रहा हूँ। जिस बच्चे को मन करेगा वहाँ application face to face live class में पढ़ने का, वहाँ एडमिशन ले लेगा, रेगुलर पढ़ने के लिए डेली फेस टू फेस हमसे पढ़ने के लिए। और जो बच्चे चाहते हैं कि ऐसे यूट्यूब पर पढ़ना बेटा, तो यहाँ तो फ्री है, जम करके पढ़िए, जो चैप्टर मन करे आगे पीछे जो भी जैसे मन करे, दो बार दस बार बीस बार डायरेक्ट पढ़िए, खूब पढ़िए, जम के पढ़िए, लोगों को बताइए, लोगों को में सब्सक्राइब करिए, लोगों में प्रचार करिए, प्रचार करने का सेंस अपने फ्रेंड सर्कल वगैरह में ना बेटा इसको शेयर करिए, ठीक है। आ जाइए तो कुछ बातें और हो जाए फटाफट इस चैप्टर में। चलो बेटा, अब यहाँ पर देख रहे हैं कि एक टॉपिक है हम लोगों का मोस्ट इंपॉर्टेंट, यहाँ पर बता दूं पहले क्या उस हेडिंग का नाम बेटा graphical analysis. क्या है? Graphical analysis. हेडिंग है बेटा graphical analysis, ठीक। देखो अब यहाँ पर दो तरह के आपसे पास आपका क्वेश्चन आते हैं। तो या तो graph दिया होता है आपको, आपको बताना होता है कि which one is the correct, यानी कि अब मैं क्वेश्चन लेके समझाऊं तो अच्छा रहेगा। चलो बेटा क्वेश्चन ले लीजिए। ए बॉल, जल्दी से मेरे साथ नोट करते रहिए। A ball is, a ball is freely falling, a ball is freely falling, a ball is freely falling from a height, a ball is freely falling from a height ना, draw its, draw its graph between number one velocity and time, number दो, नंबर तीन। चलो बेटा ये तीन graph हैं। हाँ बनाइए, कैसे बनाएंगे आप? कुछ भी आइडिया गलत सही कुछ भी खींचिए आप जल्दी से। तो a ball is freely falling from a height, कोई वस्तु बेटा देखो ध्यान देना, कह रहा है कि कोई वस्तु है, कोई बॉल है, किसी ऊंचाई से फ्री फॉलिंग छोड़ दिया, छोड़ दिया, u बराबर जीरो जानते ही हो। कह रहा है कि इसके वेलोसिटी और टाइम, इसकी वेलोसिटी और टाइम के बीच graph कैसा बनेगा, वेलोसिटी और हाइट के बीच कैसा बनेगा, हाइट और टाइम के बीच कैसा graph बनेगा इसका। हाँ बनाओ जल्दी तो बेटा। हम्म, कुछ भी गलत सही खी-, खींचो जल्दी से। हो गया बेटा, खींच दिए? चलो मैं बनाऊं, आ जाओ। चलिए अब मैं बता रहा हूँ, अपना आंसर मिलाना। तो पहला केस होता बेटा कि कोई सिचुएशन दिया गया, क्या सिचुएशन दिया गया कि कह दिया कि बॉल is freely falling. अब आपको graph बनाना है उसका। अब एग्जाम में कैसे, नीट में, नीट के एग्जाम में कैसा क्वेश्चन रहेगा, चार A B C D option दे देगा, चार, आई I T का एग्जाम हो चाहे नीट का एग्जाम हो चाहे कोई भी एग्जाम हो, चार ऑप्शन देगा और कहेगा which one is correct ना, which one is correct. तो आपको चारों में से देख करके जो सबसे अच्छा लगे उस पर निशान मार देना होगा। <laughs> हाँ, क्या होता है एग्जाम में, हम नहीं कहते हैं ना, जब नहीं आता है तो देखते हैं, हाँ, ये सही है कि ये सही है कि ये सही, अच्छा ये अच्छा लग रहा है उसी में मार देते हैं। लेकिन ऐसे तो होता नहीं। हाँ, कंसेप्ट क्या कहता है हमको उसको देख के मारना होगा ना बेटा। आ जाओ चलो, अब जैसा सीखेगा बहुत ही अच्छी तरह से, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है बेटा, ये सब कुछ बहुत एक्सप्लेन करके पीछे वीडियो में है बेटा, वहाँ जम के देखिएगा। लेकिन मैं यहाँ पर आपको फिर से इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट सारी बातें बता रहा हूँ। चलो बेटा, तो जब भी आपको कहीं पर भी graph खींचने को बोला जाए, यानी कि कोई सिचुएशन दिया या कोई स्टेटमेंट दिया गया हो और आपको graph सही देख करके बता रहा हूँ कि इसमें से कौन सा सही होगा, बस अब उसका क्या जादू है, क्या मैजिक है, आइए मैं दिखा रहा बेटा। Graph किसके बीच खींचना बेटा, वेलोसिटी we time T, बस। और कौन सा केस है, बॉल का फ्री फॉलिंग है। अब बॉल के फ्री फॉलिंग में सोचो, मन में अपने सोचिए ना बेटा, मन में सोचिए अपने कि क्या कोई ऐसा इक्वेशन जानते हो कि जिसमें वेलोसिटी भी आए और टाइम भी आए? कुछ भी जानते हो? हाँ हाँ भाई जानते हैं। कौन सा? एक नंबर। और कौन सा? V बराबर u plus G T और कौन सा है ना। अच्छा, फ्री फॉलिंग का केस है, देखो बेटा क्या है, फ्री फॉलिंग बोला है क्वेश्चन में, तो जब फ्री फॉलिंग बोला होगा तो u का मान जीरो होगा, प्रारंभिक वेग तो शून्य हो गया ना, initial velocity will be zero, u will be zero ही है, and then what will happen, v equal to G T, v equal to G T, this is the final equation, v equal to G T. अब यही हमको graph खींचना है। हाई स्कूल पास होंगे या हाई स्कूल पढ़ भी रहे होंगे, कोई बात नहीं। क्लास नाइन्थ में आप एक चीज़ पढ़े हुए हैं, क्या आपको मैडम पढ़ाई थी कि इस straight लाइन का इक्वेशन क्या होता है। तो मैडम आपको पढ़ाई थी हाई स्कूल में नाइन्थ में कि जब लाइन कोई भी straight लाइन, कोई भी straight लाइन जब ओरिजिन से पास करती है तो इसका इक्वेशन होता है y बराबर एम एक्स।
ओरिजिन से पास करती है। तो जब नीचे से पास कर रही थी तो बोलिए y बराबर ना एम एक्स माइनस सी। जब ऊपर से कट कर रहा था तब, तब लिखे थे आप y बराबर m x plus c. Plus c कहाँ पे था? यह इतना जो डिस्टेंस होती है बेटा प्लस सी, यहाँ से यहाँ तक जो होती है वो माइनस सी होती है, है ना बेटा। और ये क्या है? ये है वाई एक्सिस, और ये क्या है बेटा? ये है एक्स एक्सिस, हो गया बेटा, ये है। तो y equal to m x plus c, y equal to m x minus c, y बराबर एम एक्स। हम कहना क्या चाहते हैं? वो मैडम हाई स्कूल में पढ़ाई थी, क्या सिखाई थी? सिखाई थी यही y बराबर एम एक्स प्लस सी। ये बेटा, बेटा देखो, मीन्स यह कि जब भी कभी देखो बेटा, यहाँ y का पावर कितना है, y के ऊपर कितनी घात लगी हुई है, क्या what is the index of the y, nothing is here, means one. किसी के ऊपर जब पावर कुछ भी ना हो बेटा तो समान वन होता है। तो y पर कुछ भी नहीं है ना, तो ये वन, और x पर भी कुछ भी नहीं है बेटा तो वन, यानी कि वन वन पावर बराबर। यहाँ पे देखो y पर कुछ भी नहीं वन, यहाँ कुछ भी नहीं वन, वन वन बराबर। यहाँ पर भी y पर कुछ नहीं वन, यहाँ पर भी वन। यानी कि जब दो, दो फिजिकल क्वांटिटी के बीच graph खींचना हो, जब दो फिजिकल क्वांटिटी के बीच graph खींचना हो और दोनों का पावर सेम हो, याद करो जल्दी जल्दी लिखो सारी बातें, क्या पावर सेम, दोनों जिनके बीच में graph खींचना बेटा, यदि उनका पावर सेम हो तो बात क्लियर हो गई पक्का, क्या कि उसको बनना है ना, क्या बनना है उसको, बनना है स्ट्रेट लाइन बनना, पक्का स्ट्रेट लाइन बनना उसको। यही है सामने ना, यही है स्ट्रेट लाइन बनना। श्योर श्योर ओके, हाँ ये बन गया हो आपका, तो मैं मिटाने जा रहा हूँ बेटा इसको, जल्दी लोग नोट करिए, मिटा दो। हो गया, हो बेटा, बन गया सबका। चलो आ जाओ, देखो ना, अब, अब जो हमारा इक्वेशन बेटा, v और t के बीच graph खींचना है। V का पावर कुछ नहीं, कुछ नहीं मीन्स वन, t का पावर कुछ नहीं, कुछ नहीं means one, one one. Okay fantastic, क्या बनेगा? स्ट्रेट लाइन बनेगा, कंफर्म। क्या बनेगा? स्ट्रेट लाइन बनेगा। और y बराबर एम एक्स जैसा लग रहा है, y बराबर एम एक्स जैसा लग रहा है, प्लस सी नहीं है या माइनस सी नहीं है। यहाँ पर भी देखो v बराबर जी टी में प्लस या माइनस कुछ नहीं है, यानी कि प्लस माइनस कोई कांस्टेंट नहीं है, यहाँ पर था प्लस सी, यानी कि यह v बराबर जी टी का graph मूल बिंदु से स्ट्रेट लाइन बनाता हुआ इसके जैसा होगा। बस हो गया आंसर। देखो ये हुआ टी, ये हुआ वी, और this is the graph. क्या शो कर रहा, वी बराबर जी टी ना बेटा, वी बराबर G T, that is the answer. तो पहला ना बेटा, फर्स्ट वेलोसिटी और टाइम के बीच का graph कैसा, that is the final answer हो गया। आ जाओ बेटा, अब दो नंबर चलते हैं। अब आप दो नंबर खींचे तो वेलोसिटी और हाइट का खींचो अपने मन से, अपने मन से बेटा वेलोसिटी और हाइट खींचो। हाँ बेटा, दो नंबर वेलोसिटी और हाइट। चलिए, तो कहीं पर भी graph खींचने के लिए प-, सबसे पहला काम, फर्स्ट स्टेप, कोई एक समीकरण याद करो जिसमें वेलोसिटी और हाइट दोनों हो। कोई इक्वेशन याद करिए जिसमें वेलोसिटी और हाइट दोनों हो। कौन सा? वेलोसिटी और हाइट, तीन number, V square equal to U square plus two G H होता है ना बेटा, थर्ड नंबर इक्वेशन, गैलीलियो का इक्वेशन नंबर थ्री। You बराबर क्या है, जीरो फ्री फॉलिंग का केस है बेटा, तो we square बराबर क्या हुआ, two G H. Okay fantastic हो गया। ये आया, देखो बेटा वेलोसिटी हाइट देख रहे हो ना। अच्छा देखना आप, वेलोसिटी का पावर कितना बेटा, दो, एच का पावर कितना, एक। straight लाइन बनेगा कि नहीं, हाँ? एच का पावर एक, वेलोसिटी का पावर दो, straight लाइन बनेगा कि नहीं? पक्का नहीं, कदापि नहीं। क्यों? अरे भाई पावर डिफरेंट हो गया, और क्यों? तो पावर, हाँ बेटा, पावर डिफरेंट, पावर क्या हो गया, पावर डिफरेंट हो गया, पावर डिफरेंट हो गया, तो पावर डिफरेंट हो गया, तो जब पावर डिफरेंट हो गया तो straight लाइन का कदापि नहीं होगा। तो जब पावर डिफरेंट होता है बेटा तो graph अवश्य ही, ध्यान देना, तो graph अवश्य ही क्या बनता है, पैराबोला बनता है। तो graph अवश्य ही पैराबोला बनता है। और पैराबोला, पैराबोला किधर होगा बेटा, देखो जिसका पावर कम होता है, पैराबोला मीन्स क्या, कर्व बनाती हुई लाइन घूमती हुई जाए, तो जिसका पावर कम होता है पैराबोला हमेशा उसी पर बनता है। तो पैराबोला, हाँ सब लिखते जाओ बेटा, सारी लाइनें लिखते जाइए। तो पैराबोला टुवर्ड किधर बनता है, टुवर्ड्स ना स्मॉलर पावर, स्मॉलर पावर, जिधर पावर जिसका कम होता है बेटा पैराबोला उधर ही बनता है। तो पैराबोला किधर है, किधर इसका पावर कम है, एस का पावर कम है, तो एस का पावर कम है, बस बना दी हूँ। चलिए आ जाइए, देखिए अब मैं graph क्या, क्या कैसे कैसे बन सकता है, वी और एच यहाँ ले लूँ तो बेटा वेलोसिटी बोला है, वेलोसिटी स्क्वायर नहीं, वेलोसिटी और हाइट। चलो तो वेलोसिटी we का पावर कितना दो, एच का पावर कितना वन, पैराबोला किधर बनेगा, किधर घूमता है, जिसका पावर कम होता है, पावर कम किसका है, एच का, तो किधर घूमेगा, एच के तरफ। वो ओके हो गया करेक्ट आंसर। चलो आ जाओ फिर देखो, अब थोड़ा बदल दूँ, हाँ बेटा अब चलो, अब यहाँ हम ना यहाँ एच कर दे रहा हूँ, अब यहाँ भी कर दे रहा हूँ, अब, अब खींचो कैसा होगा, हाँ बोलिए जल्दी, अब कैसा, अरे भाई जिधर कम वाला रहेगा उधर ही घूमेगा ना, ऐसा पावर कम तो जिधर कम वाला जिधर चाहे जिधर रहे कम वाला, ऊपर है तो ऐसे हो जाएगा। यस फैंटास्टिक हो गया बेटा। चलो अच्छा अब बताओ किधर घूमेगा, अब बताना। हाँ वेलोसिटी और हाइट, हाँ अब बोलिए किधर घुमा दूँ, हाँ बोलो बेटा किधर घुमा दूँ। यहाँ पे देखिए वी और एच था, इसमें भी वी और एच था, एच का पावर, एच का पावर कम है तो एच की तरफ घुमा इधर, इसमें एच का पावर एच इधर है तो जिधर एच रहेगा कम पावर वाला जिधर है उधर ही घूमेगा। चलो बेटा अब लेकिन यहाँ पर भी स्क्वायर है, किधर घुमाऊँ, हाँ किधर घुमाऊँ बोलो। हाँ आप कहेंगे सर एच वाला पावर कम उधर घुमा दीजिए, ऐसे घुमा दूँ, हाँ हाँ हंड्रेड परसेंट गलत हो गया। अरे कहेंगे अभी तक तो यही हो रहा था, एच की तरफ तो घूम रहा था, ये कहाँ से गलत है, एच की तरफ ही घुमा रहे थे बार बार, यहाँ भी घुमाए हैं, यहाँ भी घुमाए, अरे भाई घुमाए हैं, लेकिन वी का पावर यहाँ पर क्या था बेटा वन। लेकिन आपका जो मेन इक्वेशन था बेटा इसमें वी का पावर, देखो बेटा वी को लिए हो ना केवल graph पर क्या लिए हो, केवल वी लिए हो बेटा। तो जब वी लिए हो graph पर केवल वी लिए हो बेटा तो वी का पावर देखोगे ना, और जब पूरा we square ही ले लोगे graph के ऊपर, देखना था वहाँ we square ले लिए हो, तो जब we square graph पर लोगे ना बेटा, जब we square graph लोगे तो जिसको graph पर लिया जाता है उसका पावर देखा जाता है। तो जब we square का पावर, अब देखो किसका वी का देखोगे, काहे को भी देखोगे भाई, ले लिए हो graph के ऊपर लिए हो we square, तो जिसको लिए हो उसका पावर देखा जाता है। तो लिए हो किसको, we square, तो we square के ऊपर देखोगे क्या है, अब कहाँ कुछ भी नहीं है, वन। तो यहाँ भी वन, यहाँ भी वन, वन वन, अब क्या बनेगा, straight line. फैंटास्टिक। देखो समझ में आया है ना बेटा। जब, हाँ अब बोलो, जब लोगे v तो चूंकि फा-, मेन फार्मूले में ये we square है, तो जब v graph के ऊपर रहेगा तो v, v का पावर बोलोगे दो, और जब पावर को अंदर कर लिए हो यानी graph पर we square ले लिए हो, तो we square का पावर देखोगे ना क्या है, इस पर तो कुछ भी नहीं है। क्यों, देखो we square के ऊपर कुछ भी नहीं है तो तब कहोगे वन है, तो यहाँ वन और एच का वन था ही, straight line, both are same equal, therefore straight line. चलिए अब ये वाला अपने मन से खींचिए, हाइट और टाइम। हाँ हाइट और टाइम कि जो भी संभव graph हो जल्दी बनाइए, हाइट टाइम, हाइट और टाइम, फ्री फॉलिंग का केस बेटा, हाइट और टाइम। चलिए देखो बेटा, हाइट, हाइट टाइम, फिर वही बात, कोई भी एक ऐसा इक्वेशन याद करिए, मन में सोचो बेटा, कोई भी एक ऐसा इक्वेशन मन में सोचो ना, कोई भी एक ऐसा इक्वेशन मन में सोचिए, क्या क्या मन में सोचिए कि जिसमें h और t आता हो, बस दो नंबर और क्या, h बराबर U T plus half G T square है बेटा ये, तो h बराबर zero plus half G T square हो गया बेटा। मीन्स कि h बराबर क्या, half G T square. h का पावर, h के ऊपर कुछ है नहीं, कुछ नहीं मीन्स वन, और t पर कुछ है, हाँ t पर है दो, h पर वन t पर दो, बना दीजिए graph. चलो बेटा यहाँ लिया हूँ t, यहाँ ले लिया हूँ h, h का पावर वन, t का पावर दो, graph कम पा-, जिसका पावर कम है उधर घूमेगा, h की तरफ घूमेगा। चलो बेटा फिर देखो, यदि ले लिया हूँ h यहाँ और t लिया हूँ यहाँ, तो घूमेगा इधर बनेगा, that is the answer हो गया। चलो फिर देखो, अब बोलो किधर घुमा दूँ, अब बोलो किधर घुमाऊं, एच टी स्क्वायर। अब बोले किधर घुमा दो। देखो बेटा, जब टी स्क्वायर ले लिए हो आप तो टी स्क्वायर के ऊपर देखोगे पावर कितना है ना, ध्यान देना, टी स्क्वायर के ऊपर कहाँ कुछ पावर है, वन, तो वन वन क्या बनेगा, straight line, that is answer. हो गया बेटा, फंटास्टिक। तो ये था, ये था कि कहीं पर भी graph खींचा कैसे जाता है बेटा, हम्म, कहीं पर graph खींचते कैसे हैं। अब देखो तो दो तरह के graph पर क्वेश्चन आपको आते हैं। एक तो होता है कि graph बनाना होता है और दूसरा होता है कि graph बना बनाया दिया होता है और आपको न्यूमेरिकल सॉल्व करना होता है। जैसे आ जाओ एक एग्जाम्पल और ले लो बेटा यहाँ पे। हाँ आ जाओ बेटा, कहीं भी यदि आपको graph दिया गया हो ना, कहीं भी यदि आपको graph दिया गया हो, हो गया बेटा, देखो ध्यान देना, कहीं भी यदि आपको graph दिया गया बेटा तो किसी भी graph में मात्र दो चीज होती है। एक होती है graph में slope, graph given, graph given. यदि आपको कहीं पर भी कोई भी graph दिया गया हो, कोई न्यूमेरिकल सॉल्व करना हो, चाहे वह मैथ हो, चाहे वह Physics हो, चाहे वह केमिस्ट्री हो, चाहे वह बायो हो, और आपको न्यूमेरिकल कुछ भी सॉल्व करना बेटा, तो कहीं पर भी graph में दो ही चीज़ होती है। पहला क्या होता है, स्लोप, इसे हिंदी में कहते हैं प्रवणता और इंग्लिश में कहते हैं बेटा स्लोप। और इसको लिखते कैसे हैं, इसको लिखते हैं ना बेटा tan theta और बराबर लिखते हैं बेटा d y upon d x. देखो बेटा मैथ का शब्द है d y by d x. अब आ जाओ, दूसरा क्या होता है graph पे, एरिया, और पहला क्या है, स्लोप। चलो बेटा आप बताओ, स्लोप आ, किसी भी graph में क्या क्या चीज़ पाई जाती है, किसी graph में क्या क्या चीज़ पाई जाती है, तो किसी भी graph में मात्र दो चीज़ पाई जाती है। नंबर एक स्लोप, नंबर दो एरिया। फिर से बोलो, नंबर एक स्लोप, नंबर दो एरिया। एरिया बराबर क्या होता है बेटा, लंबाई गुणे चौड़ाई, यानी यहाँ लिखा जाता है ऐसे डी वाई गुणे डी एक्स, डी वाई गुणे डी, वही लंबाई चौड़ाई, लंबाई इंटू चौड़ाई मीन्स लेंथ इंटू ब्रेथ। अब जरा देखना बेटा, कहीं पर भी अब ऐसे बना दो, साइड में बनाओ, कहीं कॉपी में जल्दी जल्दी बनाओ, जो भी कुछ यहाँ लिखा रहता है बेटा उसे कहते हैं डी एक्स, और जो भी कुछ यहाँ पर लिखा रहता है उसे कहते हैं डी वाई।
ये है डी वाई और ये है डी एक्स। <clears throat> हो गया बेटा। देखो वाई पर जो भी कुछ रहेगा उसका नाम दोगे डी वाई, जो भी कुछ यहाँ लिखा रहेगा वही डी वाई, और जो यहाँ लिखा रहेगा वह डी एक्स, हमेशा हमेशा हमेशा। अच्छा, अब सवाल ये रहा कि इसका यूज कब करोगे और इसका यूज कब करोगे? जब ना इसका यूज कब करोगे? अब लिख दो यहाँ पर यूज। एरिया का यूज कब करोगे? फॉर कैलकुलेशन। जब कोई चीज़ कैलकुलेट करनी होगी तो हम इसको चेक करेंगे ना, कैलकुलेशन ना बेटा। जब कोई चीज़ कैलकुलेट करनी होगी तो इसको चेक करेंगे। और जब नेचर बताना हो, ये कब यूज करेंगे बेटा? तो इसको यूज तब करना है जब नेचर बताना हो, नेचर ना, नेचर बताना हो, यानी, आ, नेचर बताना हो, नेचर बताना हो मीन्स कि, आ, वेलोसिटी बढ़ रही है कि घट रही है ना, तब, तब हम इसको यूज करेंगे। नेचर बताना होगा तब यूज करेंगे बेटा। आ जाओ, हो गया बेटा, याद करो जल्दी से तो। हम्म, याद करिए बेटा, graph में क्या क्या चीज़ पाई जाती है? तो graph में मात्र दो चीज़ें पाई जाती है। Graph में क्या क्या पाई जाती है? Graph में खाली दो चीज़ पाई जाती है, क्या क्या? एरिया और स्लोप। स्लोप का भी यूज करोगे नेचर पता करने के लिए, नेचर मीन्स घटना बढ़ना, उसमें क्या परिवर्तन हो रहा है। और एरिया का भी यूज करोगे जब कोई वैल्यू एग्जैक्ट कैलकुलेट करनी होगी तब करोगे। आ जाओ, come on the point, take an example. आ जाओ, देखो बेटा एग्जाम्पल, एग्जाम्पल कुछ, कुछ वस्तुएं दी हुई हैं, डिस्प्लेसमेंट दिया है वाई पर, इस पर दिया है टाइम, इतने दिए हुए बेटा A B C D E F ना। डिटरमाइन क्या पूछ रहा है आपसे, हम्म, क्वेश्चन नोट, पहले क्वेश्चन नोट कर लो बाबू, जल्दी से पहले क्वेश्चन नोट कर लो तो। हाँ नोट करिए। कह रहा है बेटा determine nature of velocity of A B C D E, nature बताना है, यानी अब इसमें से सब graph तो आएगा नहीं, आपके एग्जाम में इसमें से एक या दो रहेगा, तो कह देगा कि वेलोसिटी ऑफ ए, ऑप्शन चार देगा, कैसे, velocity of A increases and velocity of B decreases, velocity of A increases uniformly, velocity of B increases non uniformly, ऐसे चार ऑप्शन बनाएगा, जो अच्छा लगे उस पर मार देना है। तो जब नहीं आता है तो स्टूडेंट क्या करता है, अच्छा लगता है उस पर मारता है, नहीं तो यस इतना कंसेप्ट इतना ज़बरदस्त हो, यही आंसर है। करिए तो जल्दी से। हाँ कह दो अभी कहाँ कर पाएंगे, अभी आप पहले बताइए तब ना। हाँ अभी कहाँ आएगा। हाँ चलो हम बता रहे हैं बेटा क्या करना है। क्वेश्चन समझ गए, क्वेश्चन समझ गए, नेचर बताना है। अभी अभी हमने आपको समझाया बेटा कि जब नेचर बताना हो तो क्या करिएगा, सबसे पहले एरिया की स्लोप, स्लोप नेचर बताने के लिए क्या सबसे पहले स्लोप। चलो आ जाओ, चलो बेटा नेचर बताने के लिए सबसे पहले क्या यूज करोगे, आ जाओ स्लोप यूज करें। पहला, सबसे पहला स्टेप, जो ही चाहे केमिस्ट्री हो, चाहे Physics हो, चाहे बायो हो, चाहे मैथमेटिक्स हो बेटा, जब भी कभी भी आपको बताना हो कि इस क्वेश्चन में क्या हो रहा है, graph क्या शो कर रहा है, क्या करिएगा, सबसे पहला काम देखो बेटा, सबसे पहला काम क्या करिएगा ना, ना बेटा, सबसे पहला काम क्या करिएगा कि स्लोप जानते हैं नेचर बताना है, बस सीधा का फंडा है, क्या सीधा पॉइंट स्लोप लिख दीजिएगा, स्लोप बराबर लिखिएगा डी वाई ना बेटा, D Y upon D X, क्या लिखिएगा बेटा, D Y upon D X, okay first class. बस सीधा जो याद है आपको ही लिख दीजिएगा। स्लोप बराबर होता है D Y by D X, और इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, इसी को बोलते हैं ना बेटा टैन थीटा बोलते हैं इसी को। अब मैं अभी अभी सिखाया हूँ आपको कि डी वाई मतलब ना बेटा जो यहाँ दिया रहे वही डी वाई है, और जो यहाँ दिया रहता है वो डी एक्स, डी एक्स है। चलो तो टैन थीटा बराबर लिखो तो बेटा क्या हुआ, डी वाई क्या है हमारा डिस्प्लेसमेंट एक्स, और इस पर क्या है टाइम, डिस्प्लेसमेंट अपान टाइम बराबर क्या, मान लो बेटा डेल्टा लगा दिया जाए तो डिस्प्लेसमेंट अपान टाइम बराबर क्या होता है बेटा, इसी को कहते हैं वेलोसिटी। अरे वाह क्या फैंटास्टिक मैजिक जादू है बेटा। टैन थीटा बराबर क्या आ गया वेलोसिटी, ओके बस हो गया, सॉल्व हो गया। अब इतना ही केवल आपको जानना था, अब ऐसे नहीं याद होता कि इधर घूम रहा है उधर घूम रहा है, तो टीचर बताते हैं बच्चे ऐसे ऐसे देखो ये घूम रहा है ना, तो ये अरे यार ये सब फालतू बात। देखो फर्स्ट क्लास की मैथमेटिक्स ना बेटा, देख रहे हो एक लाइन, गलती की कुछ भी देखना ही नहीं, गलती कोई चांसेज नहीं बेटा। देखो इधर टाइम थीटा बराबर भी हो गया, बस एक लाइन, ये अभी सबके लिए है ना। देखो बेटा y पर x सबके लिए है, इस पर टाइम सबके लिए है, यानी कि सबके लिए आया tan theta बराबर वेलोसिटी। अब एक एक का आंसर दे देना है। चलो अब हम जा रहे हैं आंसर देने बेटा ए का। ए कैसा बना है, अब हम समझाने के लिए ए को अलग से बना दे रहे हैं। देखो बेटा ए को अलग से बना दे रहे हैं। अब जरा देखना थीटा कहाँ पर है, यही थीटा है। यह भी सीधी लाइन, यह भी सीधी लाइन, दो सीधी रेखाओं के बीच का angle, angle between two straight line is always constant. तो थीटा की वैल्यू क्या बनी हुई है बेटा, थीटा की वैल्यू क्या बनी है, कांस्टेंट। देखो यहाँ पे थीटा कांस्टेंट ना बेटा। देखो तो सिंस tan theta बराबर पाए है वेलोसिटी और थीटा है कांस्टेंट, जैसे मान लें कि कोण पैंतालीस फोर्टी फाइव डिग्री है, तो फोर्टी फाइव डिग्री जब हम छोटे थे तभी फोर्टी फाइव डिग्री का मान टेन फोर्टी फाइव का मान वन होता था, और आज बीस साल पढ़ाते हो गया तभी टेन फोर्टी फाइव का मान वन ही है। आप भी जब बुढ़े हो जाएंगे तभी टेन फोर्टी फाइव का मान वन ही रहेगा। इसका मतलब ये हुआ कि थीटा जब कांस्टेंट होता है तो उसका मान भी कांस्टेंट होता है। तो थीटा है कांस्टेंट तो tan theta भी हो गया ना क्या, कांस्टेंट। तो टेन थीटा बराबर पाई हो वेलोसिटी, तो वेलोसिटी भी क्या हो गई, constant. Okay fantastic, that is the result. Velocity constant है मतलब क्या कि अब आप कहेंगे कि जो वस्तु ए है वह एक कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव कर रहा है, यानी एक फिक्स स्ट्रेट लाइन पर, सीधी रेखा पर समान वेग से समान दिशा में जा रहा है, यानी कि एक ही स्पीड से एक ही दिशा में जा रहा है, फिक्स है उसका, उसका स्पीड फिक्स है बेटा, उसकी वेलोसिटी फिक्स। तो वेलोसिटी is we बराबर कांस्टेंट, यानी कि यूनिफॉर्म वेलोसिटी, यूनिफॉर्मली मूविंग या uniform velocity, uniform. Okay, this is the result of the first part A. A हो गया, हो गया पक्का फर्स्ट क्लास हो गया। आ जाओ अब बी नंबर अपने में बोलिए आप आंसर। हाँ हटा दूँ ए नंबर, हटा दूँ बेटा, नोट कर लिए, हाँ मेरे साथ नोट करते जाइए। आ जाओ अब चलिए बेटा बी नंबर पे आ जाओ। तो हाँ ऐसे बी को अलग से बनाइए, अकेला बी बनाइए और आंसर बोलिए, अकेला बी बनाइए आंसर बोलिए।
बी देखो बेटा ऐसे जा रहा है, देखो चलो मैं बता रहा हूँ, देखो ये है बी, ये है ना, ये है थीटा। देखो बेटा पहले इधर जा रहा था, फिर इधर हो गया, फिर पैरेलल होने जा रहा है। आज जानते हो दो सीधी रेखाओं के बीच का एंगल ना, दो पैरेलल रेखाओं के बीच का एंगल जीरो होता है। Angle between two straight line is always zero. तो यानी कि ये पैरेलल होने जा रहा है, इसकी जीरो होने जा रहा है, तो थीटा का क्या मान क्या कर रहा है बेटा, थीटा डिक्रीज कर रहा है ना बेटा। तो जब थीटा डिक्रीज कर रहा है ना, तो tan theta भी क्या होगा, डिक्रीज करेगा। और जब tan theta बराबर क्या पाए थे, वेलोसिटी पाए हो, क्यों, ये तो सबके लिए है tan theta बराबर वेलोसिटी, तो v भी क्या होगा, डिक्रीजेज। हाँ बेटा देखो v भी क्या हो रहा है, डिक्रीजेज। क्या, वेलोसिटी डिक्रीजेज, यानी क्या है, कैसा है यह, रिटार्डेशन हो रहा है। मैं कहूँ कि किसमें वेलोसिटी घट रही है, तो आप कहेंगे कि बी में वेलोसिटी घट रही है, वेलोसिटी डिक्रीज कर रही है, बी की वेलोसिटी डिक्रीज कर रही है। हो गया, फंटास्टिक हो गया। आ जाओ सी नंबर पे चलिए। सी नंबर इसी का उल्टा है बेटा, देखना अब देखो C number, this is C, angle कहाँ है ये देखो, पहले सीधे जा रहा था, अब थोड़ा देर बाद में ऐसे हुआ, फिर ऐसे हुआ, थीटा बढ़ रहा है, थीटा इंक्रीजेज हो गया बेटा, थीटा इंक्रीज कर रहा, तो वेलोसिटी भी, वेलोसिटी इंक्रीजेज, क्या हो गया, एक्सेलरेशन, एक्सेलरेटेड मोशन हो गया बेटा। ओके, एक्सेलरेटेड मोशन, तो बी भी हो गया, सी भी हो गया। चलो जो बचा उसको मारो जल्दी जल्दी फटाफट, हो गया बेटा, आ जाओ, चलो और आ जाइए। हाँ बेटा चलो आ जाओ, सी का मतलब डी पे आ जाओ बेटा। देखो डी, डी ऐसे है। अब पहली बात यह है, ये बताइए कि एंगल कहाँ पर है। हाँ एंगल देखो बेटा, graph और एक्स एक्सिस के बीच एंगल हमेशा लिया जाता है। देखो कहीं पर भी हम लोग किसके बीच ले रहे थे, graph और एक्स एक्सिस के बीच, मीन्स एंगल ये नहीं होगा बेटा, यहाँ एंगल, ये एंगल लिया जाता है ना। तो थीटा का मान देखो बेटा, और ये straight line है ना, तो दो straight line के बीच का एंगल हमेशा कांस्टेंट होता है, तो थीटा क्या हो गया, कांस्टेंट हो गया, पहली बात। और दूसरी बात क्या हुई, पहली बार हम लोगों को दिख रहा है कि थीटा का मान 90 से ज़्यादा है, तो थीटा ग्रेटर देन 90 डिग्री। तो जानते हो क्या हुआ, tan theta बराबर क्या हुआ, कांस्टेंट है, कांस्टेंट और क्या है, एंड नेगेटिव।
टेन थीटा क्या बेटा? कांस्टेंट एंड नेगेटिव। और टेन थीटा बराबर किसके है? वेलोसिटी। तो देखो बेटा टेन थीटा वेलोसिटी सबके लिए मिला हुआ है, तो टेन थीटा बराबर देखो बेटा लेफ्ट हैंड में क्या लिख दिया? टेन थीटा बराबर वेलोसिटी लिख दिया। तो वेलोसिटी बराबर कितना हो गया? कांस्टेंट, कांस्टेंट एंड क्या? नेगेटिव। हाँ अब बोलिए नेगेटिव वेलोसिटी का क्या मतलब बेटा? कांस्टेंट एंड नेगेटिव वेलोसिटी किसे कहते हैं? जल्दी बोलो, जल्दी बोलो, जल्दी बोलो बेटा। नेगेटिव वेलोसिटी, हाँ बोलो बेटा। हाँ देखो बेटा, जानते हो जब हम कह देते हैं कई बच्चों से चार चार साल तैयारी करने के बाद बच्चे मेरे पास आते हैं ना बेटा, तो जब मैं कहता हूँ कि कांस्टेंट वेलोसिटी, नेगेटिव वेलोसिटी का क्या मतलब है, तो बच्चा कहता है रिटार्डेशन। हम्म, मैं सही सोचता हूँ कि चार साल क्या करने के लिए तुम यहाँ वहाँ गए थे पढ़ता करने के मतलब क्या पढ़े ना बेटा, कि कहते हैं रि-, रिटार्डेशन। अरे बेटा नेगेटिव वेलोसिटी मतलब रिटार्डेशन नहीं होता, जब एक्सेलरेशन माइनस होता है तब रिटार्डेशन होता है। तो नेगेटिव वेलोसिटी का मतलब क्या हुआ? चलो बेटा चलो देखो, जैसे मान लीजिए हाथ में बाल हमने ले लिया, ले लो अपने हाथ में बाल लीजिए, ले लिया, चलो दीवार की तरफ मारिए, मारा तो जब दीवार की तरफ माल हमने फेंके दस मीटर पर सेकंड से, तो जब बाल इधर से गया, जब बाल इधर से गया दीवार की तरफ, तो हम बोल रहे हैं दस मीटर पर सेकंड। तो जब टकरा करके वापस आएगा तब क्या बोलेंगे? माइनस दस मीटर पर सेकंड। न्यूटन्स लॉ मोशन में तो यही लीनियर मोमेंटम निकालते हैं ना। एक बैटमैन है, एक बाल, एक, एक बॉलर ने बाल को स्ट्रेट थ्रो किया, बैटमैन ने बाल को उसी स्पीड से स्ट्रोक लगा के वापस कर दिया। बाल आ रहा था चालीस, मान लो बाल आ रहा था एक सौ बीस मीटर पर से, चालीस मीटर पर सेकंड की स्पीड से, तो बैटमैन ने चालीस मीटर पर सेकंड से ही स्ट्रोक से हिट कर दिया बाल को सीधा स्ट्रेट फील्डर की तरफ ना। और यदि बॉल 0.22 सेकंड के लिए बैट के कांटेक्ट में रहा हो तो बैटमैन के हाथ पर फोर्स कितना लगा, और उसी बॉल को बॉलर ने कैच किया और कैच करते समय बॉल को 25 सेंटीमीटर हाथ पीछे खींचा, तब बताओ कि उसके हाथ पर फोर्स कितना लगा। तो बॉलर के हाथ पर फोर्स कितना लगा और बैटमैन के हाथ पर फोर्स कितना लगा। मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अब ये क्वेश्चन न्यूटन्स लॉ मोशन में प्रेजेंट टाइम में चल रहा है, वहाँ पर क्वेश्चन मैं करवाया हूँ, ऑलरेडी करवा चुका हूँ बेटा, ठीक है। तो अब ये क्वेश्चन तभी समझ पाएगा ना बच्चा जब उसको पता होगा कि नेगेटिव वेलोसिटी क्या होती है। क्यों? देखो अभी आपके नीट में क्वेश्चन आया था कि कोई बाल किसी ऊंचाई से गिर रहा है, ग्राउंड पर टच किया और तो ज़मीन पर जब टकरा रहा है तो 50 मीटर पर सेकंड की स्पीड से टकरा रहा है और 40 मीटर पर सेकंड के स्पीड से उछल करके ऊपर जा रहा है, तो बताओ ग्राउंड पर कितना फोर्स लगाया।
अभी कैसे करोगे? तो जब कंसेप्ट क्लियर रहेगा तभी ना होगा। तो जब ये सब छोटी-छोटी बातें यहाँ पर मालूम होगी तब ना बड़ी-बड़ी चीज़ें हम कर पाएंगे। और लोग कहते हैं सिलेक्शन नहीं होगा, कैसे सिलेक्शन होगा? कंसेप्ट तो क्लियर नहीं हुआ। जोकरों के साथ में जोकरों को बैठ के गोदना हाथ में गोदवा करके पढ़ा रहा है, उसको गोदना देख रहे बैठ के उसका, तो कैसे सिलेक्शन होगा? टीचरों की मिमिक्री हो रही है तो कैसे सिलेक्शन होगा बेटा? सिलेक्शन तो मेहनत रगड़ने से ना होगा, ज़मीन पे रह के पढ़ाई करने से ना होगा सिलेक्शन। मिमिक्री के से कर तो टीचर वो होगा नहीं सिलेक्शन, है कि नहीं, है ना? ओके चलो बेटा, तो सिलेक्शन तो ऐसे हुआ ना, सिलेक्शन तो जब हम डीप में Physics सीखेंगे तब ना होगा। ओके फिलहाल कम ऑन the point. देखो बेटा, तो न, तो क्वेश्चन था हम लोगों का कि constant, constant and negative, negative velocity का क्या सेंस है? तो जब कोई वस्तु जिधर से गई हुई होती है उधर वापस आती है तो उसे बोलते हैं नेगेटिव वेलोसिटी। भूल करके कभी नहीं कहिएगा कि नेगेटिव वेलोसिटी का मतलब रिटार्डेशन यानी कि मंदन होता है। बच्चे सीधा गलत करते हैं, क्यों? टीचर ना क्लियर कट पढ़ाते नहीं। तो लिखो बेटा वहाँ पर कि negative velocity means body is returning toward initial position. तो लिख दीजिए यहाँ पर कि यह क्या शो कर रहा है, तो body D is returning toward initial ना, इनिशियल पोजीशन। वस्तु अपने प्रारंभिक अवस्था में वापस आ रही है। और कैसे आ रही है? कांस्टेंट शब्द लगा हुआ है ना, तो रिटर्निंग इनिशियल पोजीशन। एक और लाइन लिख दीजिए, with, with constant speed. Speed लिखिएगा, वेलोसिटी मत लिखिएगा कांस्टेंट। क्यों? क्योंकि जा रहा था तो उधर, अब वापस आ, दिशा बदल गई है, तो दिशा बदल गई तो स्पीड न्यूमेरिकल वैल्यू कांस्टेंट है, दिशा तो चेंज हो चुकी है, तो इसलिए स्पीड लिखा जाएगा बेटा, स्पीड लिखा जाएगा। अभी देख रहे हैं ना, नीट 2022 में दो क्वेश्चन अभी इस चैप्टर से आया हुआ है, one D straight line motion से दो क्वेश्चन आए हुए हैं। मैं दोनों क्वेश्चन का आंसर अभी दे देता हूँ आपको फटाफट। और वहाँ पर क्या किया इस साल नीट में एनटीए वालों ने क्या किया है, क्वेश्चन में शब्दों को बदल दिया है, शब्द कहीं कांस्टेंट है ना उसको हटा दिया है। देखे होंगे थ्योरेटिकल दो तीन क्वेश्चन हैं वहाँ पर ऐसे ही बने हैं। हो गया बेटा, तो डी बी हो गया। तो डी का आंसर फाइनल क्या आया कि डी का फाइनल आंसर यह है बेटा। अब वैसे नहीं बच्चों को नॉलेज है तो कहेगा वेलोसिटी ऐसे देखेगा, अरे नीचे गिर रहा है ना, वेलोसिटी घट रही है ना, नहीं तो वेलोसिटी बढ़ रही है ना, कुछ भी नहीं हो रहा बेटा। देख रहे हो ना, बॉडी डी is returning, वापसी हो रही है, returning toward initial position with constant speed. This is the final answer. चलो बेटा डी हो गया, आ जाओ ई नंबर पर आ जाओ। देख रहे हो, ये देखो, ये 90 डिग्री, तो इस ई का आंसर यहाँ दे दिया जाए। देख बेटा टेन थीटा बराबर क्या होता है, वेलोसिटी। अभी अभी हमने प्रूफ किए थे। अब ये हो गया टेन नाइन्टी बराबर क्या, वेलोसिटी, और टेन नाइन्टी बराबर होता है इनफाइनाइट। तो ये शो कर रहा है, ई वाला graph शो कर रहा है कि वेलोसिटी इनफाइनाइट है। क्या ऐसा संभव है? नो। तो आप क्या कहेंगे कि कभी भी टाइम एक्सिस के परपेंडिकुलर कोई लाइन खींची ही नहीं जा सकती है। इसका मतलब ये हुआ कि this graph is not possible. क्या निकला बेटा, ई ना, ई, ई graph not possible ना बेटा, ई graph not possible. और कौन बचा है? अब एफ नंबर पे आ जाओ ना बेटा। देखो यहाँ पे देख रहे हो एफ नंबर पे, इस समय पर वस्तु यहाँ थी, अगले समय पर भी वो वस्तु वहीं है, अगले समय पर भी वस्तु देख रहे हैं ना बेटा वहीं है, यानी समय बदल रहा है लेकिन वस्तु के पोजीशन में कोई परिवर्तन नहीं हो रहा, वस्तु वहीं पर है, यानी क्या है वह रेस्ट। तो एफ वस्तु क्या है, रेस्ट में है, यानी विरामावस्था में है वस्तु ना। एफ बॉडी किसमें है, रेस्ट में। ये तो देखने से ही क्लियर है। निकालना चाहते हो टेन थीटा से तो निकाल दो। देखो बेटा किसके लिए, एफ के लिए। एफ, एफ का क्या हो रहा, टेन थीटा बराबर वेलोसिटी होती है, जानते ही हो। अब देखो टेन जीरो बराबर वेलोसिटी, टेन जीरो क्यों लिया हूँ, यह लाइन और यह लाइन दोनों पैरेलल हैं और दो पैरेलल लाइन के बीच का एंगल जीरो होता है। तो देखो बेटा यहाँ पर टेन जीरो, थीटा का मान जीरो रखा तो v बराबर जीरो मीन्स क्या मिला, वेलोसिटी जीरो है। और जब वेलोसिटी जीरो है यानी बॉडी रेस्ट में है, तो एफ, एफ is in क्या, रेस्ट। तो एफ किसमें हो गया बेटा, रेस्ट में हो गया। तो F is in rest, okay हो गया। तो ये था graphical analysid. तो देखो बेटा ये chapter one D straight line motion, तो straight line motion यह बेटा बहुत बड़ा चैप्टर है ना। अभी देखिए अभी हमने यहाँ पर लिया क्या, डिस्प्लेसमेंट लिया ना बेटा। अब यहाँ वेलोसिटी ले लीजिए और यहाँ टाइम, और फिर सारा आंसर बताना है। ये तो अभी हमने स्लोप का यूज बताया, अभी एरिया का यूज बाकी है। तो ये सारी चीज़ें अब आपको कहाँ मिलेगी, क्योंकि बेटा इस समय मैं इस चीज़ों को पढ़ा चुका हूँ, यह एक लेक्चर मैं बना दिया हूँ अलग से आपके लिए ना। तो अब आप क्या करेंगे बेटा, कम से कम आठ दस लेक्चर होंगे, तो यह आठ दस लेक्चर आप क्या करिए, इतना तो मैं अभी तुरंत के लिए बनाया हूँ ताकि आपका कॉन्सेप्ट कुछ क्लियर हो। पहले यहाँ बना दिया बेटा। अब ये सारी चीज़ें जो मैं बताया हूँ और इसके आगे अब जो भी कुछ है वह सब वन डी नाम से straight line motion, motion under gravity बेटा वन डी नाम से ना, one D one, one D two, one D three, one D four ऐसे करके दिया होगा। तो आठ दस लेक्चर होगा बेटा, क्लियर? वहाँ पर जा कर के पूरा वन डी पढ़ डालिए, सिस्टमेटिक पढ़ते आइए। पहला लेक्चर से स्टार्ट करिएगा, पहला लेक्चर यही है, इसी से शुरू होता है बेटा, क्योंकि इसके बाद सारी यह भी और इसके बाद की सारी चीज़ें हम मैं ऑलरेडी बताया हूँ, उसी को दो बार बताने की क्या जरूरत है बेटा। तो और आगे वीडियो बनाना है, अभी बहुत लंबा कोर्स बाकी है ना बेटा। तो आप क्या करिए, वहाँ जाके पढ़ लीजिए। कोई भी प्रॉब्लम होती है हमको कमेंट में लिख दीजिएगा कि सर नहीं मिल रहा है, यदि आप खोजे नहीं पाए, नहीं मिल रहा है लेक्चर, या वहाँ कोई दिक्कत है, या नहीं पढ़ पाए, कोई भी चीज़ है बेटा, तो आप सभी लोग जितने लोग इस वीडियो को देख रहे हैं बेटा, क्लियर, आप लकी हैं कि आपको ये वीडियो मिला हुआ है। और ये 20 साल से मैं पढ़ा रहा हूँ बेटा, कई हज़ार डॉक्टर बनाया हूँ, कई हज़ार आई I T N और कई हज़ार डॉक्टर बनाया हूँ। बच्चे अपने बनते हैं ना, बच्चों को इन, इन, आ, बच्चों को क्या होता है, बच्चों को मतलब, आ, बहुत अच्छी तरह से समझ में आता है ना। टीचर का काम क्या होता है, टीचर बनाता नहीं है, टीचर केवल रास्ता दिखाता है। तो हम केवल आपका रास्ता दिखाएंगे, आपको बताएंगे, मुश्किलों को आसान करेंगे। बनना तो आपको अपने अपने मेहनत से है, टीचर कभी नहीं बनाता बेटा। टीचर एक अच्छा गुरु होता है ना, एक, आ, मतलब क्या होता है, मार्गदर्शक होता है ना। तो वह, वह क्या करता है, बस बच्चे को एक अच्छा रास्ता बताता है, उसके मुश्किलों को आसान बनाता है। कंसेप्ट को, चूँकि अनुभव है हमारे पास 20 साल का ना, मतलब इंडिया के फर्स्ट रैंक होल्डर्स को मैं पढ़ाया हूँ बेटा, फर्स्ट रैंक होल्डर्स पता है कितने हज़ार बच्चे पढ़े हुए हैं। तो अब मेरे पास अनुभव है ना बेटा, उसका 20 साल 22 साल का अनुभव मेरे पास है। तो उस अनुभव को 20 साल 25 साल की मेहनत को मैं आपसे शेयर करूँगा और आपके काम क्या हो जाएंगे, सिलेक्शन आसान हो जाएगा। बात समझ रहे बेटा, ये है मेन। अब ये Physics सीरियस होकर पढ़ने की सब्जेक्ट बेटा ना, हाँ इंजॉय के साथ पढ़ाई हो, लेकिन इंजॉय में हम समय न बर्बाद करें अपना। क्या करें, हम सीधे अपने फोकस करें अपने टारगेट पर। तो बाकी का, आ, लेक्चर बेटा यहाँ पर क्या करेंगे आप, आप वहाँ से पढ़ेंगे, वन डी ऑलरेडी बना ही हुआ है बेटा, तो वहाँ अब एरिया का यूज़ क्या है उस पर न्यूमेरिकल ना ये सब करिएगा। और बीच में मैं फिर अभी आपको लूँगा, एक एपिसोड लूँगा, या न्यूटन्स लॉ मोशन अभी चल रहा है बेटा, अभी न्यूटन्स लॉ मोशन 10 नंबर का एपिसोड आने वाला है, 10वां नंबर कल आएगा ना, कल शाम तक आ जाएगा, ठीक है। तो कल आएगा 10वां number, Newton's law of motion part 10 आने वाला है कल ना बेटा। तो आप इधर भी पढ़ते रहिए, उधर भी पढ़ते रहिए, यानी कि दोनों पीछे का छूटा हुआ है बेटा, वन डी अभी नहीं पढ़े हो तो वन डी शुरू करो, वन डी पढ़ो वहाँ पर, क्लियर बेटा, ओके, बेस्ट ऑफ लक। तो आज का एपिसोड बेटा यहीं पर रुकता हूँ। और इस समय हो रहे हैं, मैं जब ये लेक्चर बना रहा हूँ बेटा, तो इस समय हो रहे हैं रात में ना, रात में तीन बज के दस मिनट हो रहे हैं, रात में तीन बज के दस मिनट हो रहे हैं। और अभी एक घंटे लगेगा इसको लोड होने में बेटा यूट्यूब पर। अभी आप मॉर्निंग जब तक आप सो के उठेंगे तो आपको ये वीडियो मिल जाएगा। Okay, best of luck.